तो आज का जो हमारा सेशन है वो है विथ रिस्पेक्ट टू एमसीक्यूज जो आपके इंस्टीट्यूट ने आपकी वेबसाइट पे डाला है फॉर नवंबर 2023 एग्जाम्स। मैंने आपको क्लास में भी बोला था लास्ट क्लास में दैट दो किस्म के एमसीक्यूज इंस्टीट्यूट एग्जाम में पूछता है, एक डायरेक्ट एमसीक्यूज और एक केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यूज। एक केस स्टडी दी जाएगी, उसके ऊपर अलग-अलग चैप्टर का मिश्रण करके, चार पांच चैप्टर का मिक्स करके वो लोग एक केस स्टडी के ऊपर एमसीक्यू पूछेंगे, ठीक है। तो ये सारे एमसीक्यूज आपको एक बार देख के जाना ही चाहिए। इतने एमसीक्यूज आप देख लोगे आपकी सफिशिएंट प्रैक्टिस हो जाएगी। उससे ज्यादा ऑनेस्टली स्पीकिंग आपके पास टाइम भी नहीं है। अभी आपको पता चल रहा होगा टाइम की कीमत, ठीक है, समय की क्या कीमत है, क्या वैल्यू है, वो आपको थोड़ा थोड़ा करके समझ आ गया होगा। अब जैसे जैसे अक्टूबर आएगा और समझ आएगा, ठीक है। नवंबर में तो समय ही सब कुछ लगेगा, ठीक है। तो प्रैक्टिकली बात करना चाहिए, खाली 500, 1000, 2000 एमसीक्यू सॉल्व करने का कोई सेंस नहीं बनता है। इंस्टीट्यूट के एमसीक्यूज बहुत बढ़िया एमसीक्यूज होते हैं और बहुत ही इंटेलेक्चुअल एमसीक्यूज होते हैं, दिमाग लगाने वाले। अगर आप ये सॉल्व कर लेते हो तो आप कोई भी सॉल्व कर सकते हो। वैसे एग्जाम में आप 5000 एमसीक्यू भी सॉल्व करके आओ, आना कुछ नया ही है, ठीक है, सेम टू सेम नहीं आना है। हाँ, लेकिन अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर है तो आप कोई भी एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हो। यही आपका लॉजिक होना चाहिए कोई भी सब्जेक्ट के एमसीक्यू करते समय। आप जिस सब्जेक्ट में भी आपको एमसीक्यू आता है, आप सिर्फ आईसीएआई के एमसीक्यूज करो, सफिशिएंट है वो, एक अंडरस्टैंडिंग लेने के लिए कि किस किस्म के क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं। हाँ, उसके बाद आप लेटेस्ट आरटीपी, एमटीपी वो करना चाहते हो तो वो कर सकते हो, ठीक है, उसमें भी एमसीक्यूज होते हैं। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव है ये एमसीक्यूज आप लोगों के साथ डिस्कस करना है। मुझे मेरा डिस्कस करने का एक ही ऑब्जेक्टिव है कि एज ए स्टूडेंट आप लोगों को बहुत बार ये होता है कि एमसीक्यू सॉल्व करते समय आपको रीजनिंग पता नहीं चलती है कि भाई इसका आंसर ये डी क्यू है, ठीक है। तो मेरा काम है आपका समय बचाना और कुछ नहीं, ठीक है। आप खुद बैठ के इसको करोगे तो हो सकता है किसी किसी एमसीक्यू में इतना उलझ जाओगे कि आधा आधा पौने पौने घंटे तक आपको समझ ही नहीं आएगा कि इसका आंसर ये क्यों है। तो बस वही करने में आज आया हूं और कुछ नहीं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बेटा, शुरू करें। ऐसे मरेले लोगों की तरह मेरे लेक्चर में मत आया करो तुम लोग, ठीक है, प्लीज शुरू करें। चलिए शुरू करते हैं।
Yes, sir.
सबसे पहला एमसीक्यू क्या बोलता है, ठीक है। एवाई तेईस चौबीस हरी एक रेजिडेंट है, earns 10 lakh rupees from sale of rubber manufactured from latex obtained from rubber plant grown by him in India। ठीक है, तो क्या कमाया उसने? 10 लाख रुपया from sale of rubber manufactured from latex obtained from rubber plant grown in India and rupees 15 lakh from sale of rubber manufactured from latex obtained from rubber plant grown in Malaysia। तो सुनो, वो रबर मैन्युफैक्चर कर रहा है और बेच रहा है। अब ये जो पहला वाला रबर है वो कहाँ मैन्युफैक्चर कर रहा है? बोलिए।
India.
India में ग्रो कर रहा है और मैन्युफैक्चर कर रहा है। तो याद करो, अगर इंडिया में ग्रो और मैन्युफैक्चर करेगा तो 35% टैक्सेबल है। याद आता है कुछ आपको? एग्रीकल्चर इनकम में पढ़ा था, याद आता है सबको?
Yes sir.
और 65% एग्जेम्प्ट है। तो ये 10 लाख का 35% कितना होता है? 3.5 लाख, करेक्ट।
Yes.
और जो मलेशिया में किया है वो तो पूरा क्या हो जाएगा? बोलिए, Full taxable.
Taxable.
तो इसलिए इसका आंसर क्या है? 18.5 लाख। Is it clear to everyone? Please tell me.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, यहां पर आप क्या अप्लाई कर रहे हो? ये, ये 35% के अंदर सेपरेट रूल्स है, याद है? Rule 8, rule 7 A, rule 7 B, tea coffee rubber तीनों के लिए था, करेक्ट।
Yes sir.
लेकिन एग्जेम्पशन कब मिलता है आपको एग्रीकल्चर इनकम का? जब आप एग्रीकल्चर एक्टिविटी कहां करते हो? भारत में करते हो। Clear? I hope it is clear to all of you. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बढ़ू आगे।
Yes sir.
हाँ, Miss Soumya has 3 farm buildings situated in the immediate vicinity of rural agricultural land. उसके पास 3 फार्म बिल्डिंग है। In previous year 22-23, she earned 3 lakh from letting out of her farm building 1 for storage of food grain. तो उसने पहली बिल्डिंग, 3 बिल्डिंग है उसके पास, उसने पहली बिल्डिंग क्यों दी? फूड ग्रेन स्टोर करने के लिए। दूसरी बिल्डिंग डेयरी प्रोडक्ट को स्टोर करने के लिए, डेयरी प्रोडक्ट मतलब दूध, दही एक्सेट्रा, ठीक है, पनीर वनीर चीज कुछ भी हो सकता है। और तीसरी उसने let out की क्या करने के लिए? Rupees 15 lakh from letting out her farm building for residential purpose के लिए, किसी को रहने के लिए दिया, ठीक है। तो अब बताओ इसमें से कौन सी एग्रीकल्चरल इनकम है? बत-, पहली वाली एग्रीकल्चर इनकम है, ठीक है।
पहली
डेयरी प्रोडक्ट के लिए किसी को let out करते हो एग्रीकल्चर इनकम नहीं मानी जाएगी। Rental income from let out of what? Let out for agriculture purpose, agriculture product को रखने के लिए let out करोगे, उससे रेंट कमाओगे, वो एग्रीकल्चर इनकम है। अगेन ये क्वेश्चन किस चैप्टर के ऊपर बनाया गया है बताइए? एग्रीकल्चर इनकम के चैप्टर पे बनाया गया, जो छोटा सा चैप्टर था 2-3 पेज का, अगर आपको याद है तो। डेयरी प्रोडक्ट के लिए let out करते हो टैक्सेबल है, घर रेसिडेंशियल पर्पस के लिए let out करते हो टैक्सेबल है। देयरफॉर 3 लाख रुपए आपका क्या होगा बोलिए? ये 3 लाख रुपए आपका एग्जेम्प्ट होगा। Is it clear all of you? Please tell me. बोलो बेटा बोलो, ठीक है।
Yes sir.
तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The Gupta HUF in Maharashtra comprises of Mister Harsh Gupta, उसकी बीवी है मिसेस निधि गुप्ता, उसका बेटा है मिस्टर दीपक गुप्ता, उसकी बहू है मिसेस दीप्ति गुप्ता, उसकी बेटी है मिस प्रीति गुप्ता और उसका अनमैरिड भाई है mister Gautam Gupta. Okay, which of the members of the HUF are eligible for what? ये एक जनरल क्वेश्चन है अभी। कोपार्सनरी, कोपार्सनरी राइट्स मतलब फैमिली का कोपार्सनर कौन कौन है?
गुप्ता जी तो कौन है बताइए?
करता।
करता है, वो तो होंगे ही कोपार्सनर, ठीक है। कोपार्सनर मतलब फैमिली का मेंबर कौन कौन है? गुप्ता जी के भाई भी तो है ना फैमिली के मेंबर, करेक्ट? बोलिए। गुप्ता जी के बेटे भी है फैमिली के मेंबर, गुप्ता जी की बेटी भी है फैमिली की मेंबर, ठीक है। ये सब कोपार्सनर माने जाएँगे क्योंकि ये उनकी खुद की फैमिली है। याद रखना कभी भी कोपार्सनर में बहू नहीं आएगी। कौन नहीं आएगा? बहू, बीवी भी नहीं आती है कोपार्सनर में। जो बाहर की फैमिली से यहाँ पर आया है वो कोपार्सनर नहीं माना जाता है। पता है आपको ये चीज?
No sir.
पता है आपको ये चीज? एचयूएफ के कानून है, बाहर की फैमिली से जो आएगा। बीवी कहाँ से आती है? मेरी बीवी क्या मेरे घर में पैदा हुई है? वो मेरे घर में कैसे पैदा हो सकती है? ठीक है, वो तो किसी और के घर से आई है ना, वो कोपार्सनर नहीं मानी जाती है, ठीक है। तो ये कोपार्सनर नहीं है। और जो डॉटर इन लॉ है, जो बहू है, वो भी कोपार्सनर नहीं है। बाकी जो तुम्हारी इमीडिएट फैमिली है वो सब कोपार्सनर्स है, ठीक है। तो ये था एक छोटा सा क्वेश्चन ऑन एचयूएफ के ऊपर एक क्वेश्चन पूछ लिया। अब कुछ क्वेश्चंस आपके बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजंस के ऊपर है। रेसिडेंशियल स्टेटस चेक करता हूँ मैं आपको रेसिडेंशियल स्टेटस कितना पता है। अब एक इंडियन सिटीजन है, दुबई में रहता है, he came to India on a visit. बताओ कोई इंडियन सिटीजन अगर इंडिया में विजिट के लिए आता है, याद करो बहुत कैटेगरीज पढ़ी थी हमने रेसिडेंशियल स्टेटस में, कौन सी कैटेगरी में जाएगा ये?
Third.
कैटेगरी 3, याद आ रहा है?
Yes sir.
इंडियन सिटीजन इंडिया आ रहा है क्या करने के लिए? विजिट के लिए। तो 120 दिन से कम रहता है तो नॉन रेसिडेंट, याद आता है?
Yes sir. Three में थ्री।
120 दिन से लेकर 181 दिन रहता है तो फिर कुछ कंडीशंस फुलफिल करने पड़ेंगे, याद आता है? अब वो कितने दिन रहा देखो,
One thirty five.
135 डेज रहा। तो अब वो रेसिडेंट कब बन पाएगा? अब वो रेसिडेंट तब बन पाएगा जब उसकी इंडियन सोर्सेज से इनकम 15 लाख से ज्यादा होना चाहिए, करेक्ट?
Yes sir.
यस और नो?
Yes sir.
अब उसकी इंडियन सोर्सेज से इनकम देखो सिर्फ 10 लाख है, तो क्या वो कंडीशन फुलफिल कर रहा है रेसिडेंट बनने के? बताइए। अरे भाई क्या वो रेसिडेंट बनने के कंडीशन फुलफिल कर रहा है? नहीं कर रहा है। तो अब इसको मैं क्या दर्जा दे दूँ बताइए?
Non
नॉन रेसिडेंट। ये पूरा, ये पूरा शीट मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगा, डोंट वरी, ठीक है, बाद में, ठीक है।
Okay sir.
इसमें सारी वर्किंग की है ना मैंने। Yes,
Yes sir.
is it clear to all of you बेटा? ठीक है। अब ये पिछले 4 साल में 414 दिन रहता है, इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। इसका इंपॉर्टेंस कब होता? जब ये 15 लाख के ऊपर होता तो बात करता मैं, करेक्ट?
Yes sir.
हाँ, क्योंकि कंडीशन क्या है रेजिडेंट बनने की? पिछले 4 साल में 365 दिन, करंट ईयर में 120 दिन से 181, और इंडियन इनकम एक पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा होनी चाहिए। अब इंडियन इनकम 15 लाख रुपए से कम है तो ये कंडीशन वायलेट है, तो वो नॉन रेसिडेंट बन गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5, Ashish earns the following income. अब आशीष है कौन? देखो नीचे, आशीष रेसिडेंट है लेकिन नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। अब मुझे बताओ नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट की कौन सी इनकम इंडिया में टैक्सेबल होती है? या तो इनकम अक्रू होनी चाहिए या तो रिसीव, और बिजनेस इनकम में अगर इंडिया से बिजनेस कंट्रोल हो रहा है तो टैक्सेबल है, करेक्ट?
Yes sir.
बेटा कुछ याद है दुनिया में कि नहीं याद है? चलो बढ़िया है। अब वन फोर्थ इंडिया में रिसीव हुआ है, ठीक है, तो ये वन फोर्थ तो टैक्सेबल होगा, करेक्ट, यूके डेवलपमेंट बॉन्ड का, क्लियर?
Yes.
Yes sir.
अब तो ये चार लाख में से एक लाख टैक्सेबल, क्योंकि वन फोर्थ इंडिया में रिसीव हुआ है, बाकी तो यूके में रिसीव हुआ है, यूके का बॉन्ड है, अक्रू बाहर रिसीव बाहर। Capital gain located in India, ये पूरा इंडिया में टैक्सेबल हो जाएगा, क्लियर, क्योंकि इंडिया में लोकेटेड एसेट, क्लियर?
Yes.
तो वन लाख प्लस सिक्स लाख कितना हो गया? Seven lakh rupees taxable. Is everyone clear with this? बोलिए,
Yes.
I hope it is clear. अब ये क्वेश्चन मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं, ये मैंने टेस्ट नंबर वन में पूछा था आपको, अब नहीं देखा है तो आप मार खाओगे मेरा। चेक करो ये सौम्या का और राजेश का, याद आता है?
याद ही आ गया था उससे भी।
अरे जल्दी बोलो,
Yes. तो तभी याद आ गया।
तभी याद आ गया था ना, ठीक है। तो मैं करूं डिस्कस अभी, वो ऑलरेडी अपन ने कर लिया है बेटा उसके अंदर, ठीक है, लेकिन बहुत बढ़िया क्वेश्चन था वो।
No sir.
अब पढ़ते हैं यहां पर अगला question, question number seven, who among the following will be qualifying as non resident for previous year twenty two twenty three? चलो देखते हैं। Mister Bob, an Italian dancer, came on a visit to India to explore India, Indian dance on fifteenth of September and left on twenty-fifth of December. For the past four years, he visited India for dance competition and stayed in India for one twenty days each year. अब मुझे आप लोग बताओ, मिस्टर बॉब कौन सी कैटेगरी में आएगा? क्या मिस्टर बॉब इंडियन है?
No.
इंडियन सिटीजन वाली कैटेगरी में तो आ नहीं सकता है, करेक्ट?
Yes sir.
तो इसको जो नॉर्मल कंडीशन है वो फुलफिल करना पड़ेगा रेसिडेंट बनने के लिए। नॉर्मल कंडीशंस क्या है? पहला तो वन एटी टू डेज है, क्या वो फुलफिल कर रहा है?
No.
नहीं फुलफिल कर रहा है, चेक करो, तो वो फुलफिल नहीं कर रहा है। लेकिन क्या वो sixty plus three sixty five days fulfil कर रहा है? कर रहा है। कैसे? पंद्रह सितंबर से लेकर अगर मैं काउंट करता हूं पच्चीस दिसंबर तक, तो काउंट करते हैं सितंबर के सोलह दिन, बोलो ना, अक्टूबर इकतीस, नवंबर तीस और दिसंबर पच्चीस, टोटल एक सौ बीस दिन हो गए।
Yes sir. Yes sir.
और पास्ट फोर इयर्स में वो हर साल देखो एक सौ बीस दिन आ रहा है, करेक्ट?
Yes sir.
तो फिर ये रेसिडेंट बन गया कि नहीं बन गया बताइए?
Yes sir.
तो ये रेसिडेंट बन गया। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, कौन नॉन रेसिडेंट है? यस, तो ये तो रेसिडेंट है भाई, इसको छोड़ दो, करेक्ट बेटा?
Yes sir.
हाँ, तो ये रेसिडेंट नहीं है। Second, mister Samrat born and settled in USA, visits India each year for hundred days to meet his parents and grandparents born in India in nineteen forty-six, living in Delhi. His income is fifteen lakh twenty thousand rupees. अब इधर देखो मेरी तरफ, मुझे बताओ मिस्टर सम्राट क्या है? क्या मैं मिस्टर सम्राट को पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोल सकता हूं?
Yes.
बोल सकता हूं, क्योंकि उसके मां बाप दादा दादी इंडिया में पैदा हुए, अनडिवाइडेड इंडिया में। क्लियर? अब person of Indian origin category 3 में आएगा अगर वो इंडिया में विजिट करता है, लेकिन वो 120 दिन कम से कम विजिट करना पड़ेगा उसको। क्लियर? अब वो सिर्फ 100 दिन विजिट कर रहा है, अब उसके 100 दिन विजिट करने से उसका स्टेटस क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। एनआर हो जाएगा। Are you clear? क्योंकि इंडियन सिटीजन और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन अगर इंडिया आता है 120 दिन से कम तो नॉन रेसिडेंट, 120 से 181 अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया, और 182 तो हमेशा रेसिडेंट है। तो इस हिसाब से सम्राट नॉन रेसिडेंट है। क्लियर?
सर
हाँ बोलिए,
सर इंडियन ओरिजिन पर्सन होने के लिए सिर्फ पेरेंट ग्रैंड पेरेंट्स को देखना पड़ेगा या पेरेंट्स भी चलेगा?
मैं बताता हूं। पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन का डेफिनेशन क्या था, सुनो। मैं पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन कब बनूंगा? अगर मैं अनडिवाइडेड इंडिया में पैदा हुआ, या मेरे माँ बाप, या मेरे दादा दादी नाना नानी,
क्लियर सर।
इनमें से कोई भी अगर अनडिवाइडेड इंडिया में पैदा हुआ तो मैं बन जाऊंगा पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। याद है मैंने अक्षय कुमार का एग्जांपल दिया था, but for your kind information अभी अक्षय कुमार जी ने इंडियन सिटीजनशिप एक्सेप्ट कर ली, ठीक है।
यस सर।
<laughs> तो अभी वो एग्जांपल हमको नहीं चल पाएगा।
सर बहुत सही टाइम पे करी है।
हाँ, 15 अगस्त को की उन्होंने, ठीक है, जस्ट आपके नॉलेज के लिए इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। आगे बढ़ता हूं मैं। जोसेफ एक अमेरिकन साइंटिस्ट है, left India to his home country for a fixed employment there. Now he stayed in India for study and research in medicine from 1/1/2017 to 1/7/2022. अब मुझे बताओ, क्या जोसेफ के लिए वो 182 डेज वाला क्राइटेरिया एप्लीकेबल है कि 60 प्लस 365 भी एप्लीकेबल है? याद करो, रेजिडेंशियल स्टेटस के दो कंडीशन है ना, या तो 60 प्लस 365 या 182। पता है कुछ लोगों के लिए सिर्फ 182 एप्लीकेबल है। वो कुछ लोग में कौन आता है पता है? जो इंडियन सिटीजन, जो इंडियन सिटीजन इंडिया छोड़कर जाता है एम्प्लॉयमेंट के लिए। याद आ रहा है कुछ? अरे जवाब दे दो भाई। अगर इंडियन सिटीजन इंडिया छोड़कर जाता है, इंडिया, तुम चैट में जवाब दे रहे हो क्या ओरली दे रहे हो, उस हिसाब से फिर मैं अपना रिस्पॉन्स लूं आपसे, ठीक है। हाँ, अगर इंडियन सिटीजन इंडिया छोड़कर जाता है, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट के लिए या crew member of Indian ship, याद आता है, तो सिर्फ 182 डेज। अब मुझे बताओ जोसेफ इंडियन सिटीजन है क्या? जोसेफ इंडियन सिटीजन है? नहीं है। उसके लिए 60 प्लस 365 भी एप्लीकेबल होगा। देखो कितनी बारीक पॉइंट पकड़ते हैं लोग, समझ आ रहा है कुछ? अब जोसेफ 2017 से इंडिया में आया है कुछ काम से, साइंटिस्ट वाइंटिस्ट गिरी करने, ठीक है। अब वो जा रहा है छोड़ के अपनी कंट्री में वापस यूएस। तो अब देखो पिछले 4 साल में उसका स्टे देखो 365 दिन से ज्यादा है, क्योंकि 2017 से लेकर अभी तक वो इंडिया में ही था। Are you able to understand?
Yes.
और करंट ईयर में देखो वो कितने दिन इंडिया में था, 30 दिन अप्रैल में, मई में, जून में और जुलाई, 92 डेज। बताओ उस हिसाब से जोसेफ का रेजिडेंशियल स्टेटस क्या हो गया, बताइए। अरे बोल दीजिए ना। जोसेफ हो गया रेजिडेंट, राइट? एंड देयरफॉर हमारा आंसर क्या है? सिर्फ सम्राट ही है बेचारा जो क्या है, बोलिए, Non resident.
Non resident.
बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन कोई बना नहीं सकता, इंस्टीट्यूट ही बना पाएगी। Are you clear? अब अगले क्वेश्चन की तरफ आता हूं, क्वेश्चन नंबर 8। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। Mister Sushant is a person of Indian origin. Person of Indian origin आ जाएगा, दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए। Category 3। During the previous year, he visited India on several occasions and his period of stay is 129 days. मुझे बताओ अब तक कंडीशन फुलफिल हो रही है कि नहीं हो रही है कैटेगरी 3 की?
Yes sir.
Person of Indian origin India में विजिट कर रहा है, कितने दिन के लिए कर रहा है? 120 दिन या उससे ज्यादा। और पिछले 4 साल का उसका स्टे काउंट करो, देखो कितना आता है, टोटल मारो 470 दिन आते हैं। कितने?
470.
अब अपने को एक ही क्राइटेरिया फुलफिल करना है, वो क्या है कि पिछले इस साल में उसकी इंडियन सोर्सेज से, इंडियन सोर्सेज से इनकम कितनी होनी चाहिए?
3 lakh से
15 लाख से ज्यादा। चलो चेक करते हैं 15 लाख से ज्यादा है क्या? क्या ये इनकम इंडियन सोर्स की इनकम मानी जाएगी if received in India?
Yes sir.
Yes,
Yes, sir.
ये तो इंडिया में अक्रू हुई है तो ये तो मानी जाएगी, करेक्ट।
Yes sir.
अच्छा ये मानी जाएगी income accrued outside India but business control from India, क्या ये इंडियन सोर्सेज की इनकम मानी जाएगी? ये भी इंडियन सोर्सेज की इनकम मानी जाती है, करेक्ट। अब चौथा पॉइंट है कि income accrued outside India, business also controlled outside India, accrue भी बाहर कंट्रोल भी बाहर। अब ये इंडियन सोर्स की इनकम नहीं मानी जाएगी, करेक्ट।
Yes sir.
तो इंडियन सोर्स की इनकम ये तीनों 11,75,000, अब ये 15 लाख का क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करता है, देयरफॉर ये क्या बन जाएगा, जल्दी बोलो बेटा, NR.
NR.
अब क्वेश्चन के अंदर देखो दो सवाल पूछा है, मिस्टर सुशांत का रेसिडेंशियल स्टेटस बताओ और उसकी इनकम। अब मुझे बताओ अगर वो एनआर है तो उसकी कौन कौन सी इनकम टैक्सेबल होगी?
ये तीनों।
तीनों टैक्सेबल। ये तीसरी वाली एनआर की टैक्सेबल होती है, चेक करो, सोचो। तीसरी वाली ही एक इनकम है जो एनआर और एनओआर में फर्क क्रिएट करती है, याद करो। बाकी तो एनआर और एनओआर में कोई फर्क नहीं है। अरे are you able to understand? तीसरी वाली इनकम एनआर के हाथ में टैक्सेबल नहीं हो सकती है। क्यों नहीं हो सकती है? क्योंकि एनआर के हाथ में सिर्फ दो इनकम टैक्सेबल होती है, या तो अक्रू होना चाहिए या रिसीव होना चाहिए। इनकम अक्रू बाहर हो रही है, कंट्रोल इंडिया से हो रही है, वो सिर्फ एनओआर के हाथ में टैक्सेबल है। अरे आर यू क्लियर?
Yes sir.
अब इसका स्टेटस क्या है इस क्वेश्चन के अंदर? इस क्वेश्चन में इसका स्टेटस क्या है? एनआर है। एनआर होने की वजह से ये पहली दो इनकम टैक्सेबल होगी, तीसरी नहीं होगी। अरे are you clear?
Yes.
Therefore इसकी इनकम 6,25,000 है। चेक करो।
Sir.
हाँ बोलो बेटा।
Sir,
तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था ये भी। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये एक आसान क्वेश्चन है, कुछ खास नहीं है इसके अंदर, ठीक है। Mister Ramesh, a citizen of India, employed in Indian embassy in Australia, he is non resident, he receive salary and allowances. क्या होगा बोलो? इंडियन गवर्नमेंट उसको सैलरी अलाउंस परक्विजिट दे रही है, क्या होगा बताओ? ये अभी लास्ट लेक्चर में भी किया था अपन ने, ये टेस्ट टू के अंदर भी कवर था वो। अरे भाई इंडियन गवर्नमेंट आपको इंडिया के बाहर सैलरी देती है, अलाउंस देती है, परक्विजिट देती है, याद है? सैलरी टैक्सेबल है,
यस
अलाउंसेस और परक्विजिट माफ है सेक्शन टेन सेवन में, याद है कि नहीं याद है? अरे बोल दो भाई, ठीक है, बढ़ो आगे। अगला वाला तुम्हारा फेवरेट चैप्टर आ गया। <laughs> कौन सा? सैलरी।
सर फेवरेट का तो पता नहीं।
हाँ, लेकिन फिर क्या पता है,
सर बिजनेस वाला ज्यादा सही लगता है।
बिजनेस तो आसानी है, उसमें तो कुछ है नहीं इतना खास। सैलरी तो असली मजा है, असली चीज तो यही याद रखना है। चलो देखते हैं। Mister Anirudh stays in Delhi, his basic salary is ten thousand, DS sixty percent of which forms part of pay. मतलब क्या हुआ, सिक्सटी परसेंट क्या है, डीए इन टर्म्स, और उसको एचआरए मिल रहा है पांच हजार रुपया। He is entitled to a commission of one percent of the turnover achieve by him. Anirudh पांच हजार पांच सौ रुपए का रेंट पे कर रहा है। देखो ये लोग एमसीक्यू के अंदर पूरा क्वेश्चन ही डाल देते हैं, क्वेश्चन ही है ना ये पूरा, बस बोलिए ये MCQ लग रहा है क्या तुमको?
Yes sir.
ये तो प्रॉपर एचआरए का क्वेश्चन है। बताओ एचआरए में कितना एग्जेम्प्ट होता है? देखो मैंने पूरा सोल्यूशन लिख के रखा हूं। फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी, क्योंकि दिल्ली में है तो fifty percent of salary, correct.
Yes sir.
अब सैलरी में क्या क्या आएगा? बेसिक आएगा, बोलिए ना, और डीए इन टर्म्स आएगा, और कमीशन भी आएगा टर्नओवर वाला, करेक्ट, Percentage वाला कमीशन भी आ जाएगा।
Yes sir. Yes sir.
तो बेसिक सैलरी कितनी है? एक लाख बीस हजार, दस हजार इंटू बारह, एक लाख बीस हजार। डीए इन टर्म्स कितना आएगा? सिक्सटी परसेंट, इसका सिक्सटी परसेंट कितना हो गया? तीन हजार छह सौ इंटू बारह, क्लियर।
Yes sir.
और कमीशन कितना है? One percent on turnover, one percent of turnover कितना है? एक करोड़ बीस लाख का टर्नओवर है कुछ उसका, ठीक है, सॉरी बारह लाख है, बारह लाख, बारह लाख का वन परसेंट बारह हजार, ठीक है।
बारह लाख।
तो अब ये टोटल मारने का पूरा, उसका पचास परसेंट लेने का, ये आपका point number one, is it clear?
Yes sir.
Second point क्या है? Actual HRA receive, actual HRA कितना है? पांच हजार है, पांच हजार इंटू बारह, साठ हजार रुपए हो गया एक्चुअल एचआरए, क्लियर। और तीसरा क्या है? रेंट पेड, रेंट पेड कितना है? पचपन सौ, fifty five hundred into twelve minus ten percent of your salary, जो भी आपका यहां पर सैलरी आया था उसका ten percent, is it clear?
आपको 48,480 आएगा। तो यहां पर वही पूछा है, एचआरए का एग्जेम्पशन कितना है? Lowest of the three, lowest of the three कितना है? 48,480। Is it clear? Please बोलो बेटा, क्लियर है सबको? ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11, 11 के अंदर क्या सीन है? Mister Jagat is an employee in the accounts department of Bharat Limited, a cellular company operating in regions of Eastern India. It is engaged in manufacturing of cellular devices. Devi-, during financial year 22-23, following transactions were undertaken by Mr. Jagat. He attended a seminar on perquisite valuations. भाषण है यहाँ पर। What perquisite valuation पे सेमिनार अटेंड किया उसने। Seminar fees of 12,500 was paid by Bharat Limited. तो मुझे बताओ कंपनी ने उसके लिए सेमिनार भरा ऑफिशियल पर्पस के लिए, उसके हाथ में टैक्सेबल होगा क्या परक्यूजिट के तौर पे?
नो सर,
उसके हाथ में क्यों टैक्सेबल होगा भाई? वो अपने लिए थोड़ी ले रहा है कुछ, कंपनी के लिए गया था सेमिनार के लिए, ठीक है। तो ये नॉट टैक्सेबल। ट्यूशन फी और मिस्टर हिमांशु, बच्चे की ट्यूशन फी भर रहा है प्राइवेट कोचिंग क्लासेस पे, not having any tie up with Bharat Limited. बताओ ये टैक्सेबल होगा कि नहीं होगा? बताइए, टैक्सेबल होगा ये।
टैक्सेबल है sir.
हाँ, अगर एम्प्लॉयर अपनी खुद की स्कूल में पढ़ाता है या एक ऐसी स्कूल में पढ़ाता है जिसके साथ एम्प्लॉयर का अग्रीमेंट है, याद है,
Yes sir.
तो माफ है, ये टैक्सेबल हो जाएगा, तो इसको टैक्स कर दो, ठीक है। और Miss Sapna, daughter of Mister Jagat, studies in DPS Public School, owned and maintained by Bharat. Tuition fees paid for Miss Sapna was 750 rupees per month by Mr. Jagat. Cost of education in the similar institution is 5250 per month. ठीक है, तो अगर यहां पर कितना टैक्सेबल हो जाएगा? 5250 माइनस कितना पे किया उसने, 750 इंटू 12, ठीक है, यस, तो यहां पे 54,000 रुपया टैक्सेबल हो जाएगा।
Yes sir.
750 रुपीज क्यों यहां से माइनस हो रहा है? Tuition fees paid for Mrs Sapna was paid by Mister Jagat. Jagat कौन है? जगत उसका पिताजी है, पिताजी भर रहा है वो, तो उतने पे तो टैक्स नहीं लग सकता है ना बेटा।
Yes sir.
तो पिताजी ने 750 भरा, तो बचा हुआ कंपनी ने उसके ऊपर क्या किया, एम्प्लॉयर, एम्प्लॉय पे एहसान किया, मल्टीप्लाई बाय 12, 54,000। अब जरा ध्यान से देखना, यहां पर कितना टैक्सेबल है आपका, 25,000 रुपया टैक्सेबल है, और यहां पर 54, और ये पहला वाला माफ है क्योंकि वो कंपनी के लिए पर्सनल पर्पस के लिए नहीं है, तो टोटल 79,000 रुपीज यहां पर आ गया। Is everyone clear? Please tell me. First वाला पॉइंट मैं आपको बताता हूं, मैं एम्प्लॉयर हूं बेटा, आप एम्प्लॉय हो, और आपको मैं इस कंपनी के सेमिनार में भेज रहा हूं, उसके लिए मैं पैसा दे रहा हूं, तो आपके ऊपर कोई एहसान तो नहीं कर रहा हूं ना मैं। कौन सा वाला? थर्ड वाला। सपना उसकी बेटी है, ठीक है, एक पब्लिक स्कूल में पढ़ती है, ठीक है, clear. Tuition fees paid for Mrs Sapna, tuition fees है ये, ठीक है, 750 per month. Cost of education of similar institution is 5250। तो पिताजी ने कितना पैसा इसका? 5250 रुपीस का एक सिमिलर इंस्टीट्यूशन में कॉस्ट है उसका। फादर ने उसमें से 750 रुपीस फादर बोलता है मैं दे रहा हूं, बाकी कंपनी बोलती, कंपनी बोल रही है कि मैं दूंगी, फादर को देने की जरूरत नहीं है। तो कंपनी ने बच्चे पे कितना एहसान किया? डिफरेंशियल अमाउंट का किया ना, तो उतना ही टैक्सेबल होगा, पूरा का पूरा तो टैक्सेबल नहीं हो सकता है, राइट?
थाउजेंड रुपीज वाली लिमिट थी उसकी।
वो थाउजेंड वाली लिमिट क्या थी मैंने आपको बताया था, वो कब है? अप टू थाउजेंड है तो माफ है, थाउजेंड के ऊपर जाएगा तो पूरा टैक्सेबल होता है, जाकर पढ़ना। अगर मैं आपको जो एजुकेशन की फैसिलिटी दे रहा हूं वो से उसकी फीस ही, फीस ही आठ सौ रुपया है, कितनी है? आठ सौ रुपया, सात सौ रुपया, छह सौ रुपया, तो माफ है। जैसे ही थाउजेंड क्रॉस हो जाता है तो पूरा टैक्सेबल होता है। अरे आर यू क्लियर? तो वो थाउजेंड एग्जेम्पशन नहीं है, थाउजेंड एक लिमिट है, जैसे ही क्रॉस होगा पूरा, अगर ग्यारह सौ भी होगा तो पूरा ग्यारह सौ टैक्सेबल है, पंद्रह सौ है तो पंद्रह सौ, फिर थाउजेंड का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। जाकर चेक करना, मैंने नोट भी लिखा था इस पे, नोटबुक के अंदर चेक करना तुम, ठीक है? बढ़ो आगे।
Yes.
अब ये वाला क्वेश्चन सबसे बाप क्वेश्चन है पूरे पचास क्वेश्चनों में से, बहुत ही जबरदस्त किस्म का क्वेश्चन है। Shall I start?
Sir.
आराम से मैं इसको समझाता हूं तुमको, आराम से, थोड़ा क्लिक नहीं होगा ना तो तुमको ये। Mister Karan completed his MBA in 2022 and joined XYZ Limited from April 1st 2000, sorry, May 1st 2002, 2022, sorry. His basic salary is two lakh twenty-five thousand. अब उसको कंपनी डीए दे रही है, कितना डीए दे रही है? बारह परसेंट डीए दे रही है कंपनी। बहुत बारीकी से सुनना एक एक बात। DA is forming part of retirement benefit, मतलब ये डीए क्या है?
Terms.
डीए इन टर्म्स है, ठीक है। अब ही contributed 11% of his pay and DA towards what?
RPF.
Recognise provident fund. और कंपनी ने भी ग्यारह परसेंट क्या किया बोलो? देखो कंट्रीब्यूट किया, ठीक है।
Contribute.
तो एम्प्लॉय ने ग्यारह परसेंट किया, एम्प्लॉयर ने ग्यारह परसेंट किया, क्लियर। अब इस साल खत्म होने पर उसके बैलेंस के अंदर forty nine thousand three twenty five rupees का बैलेंस पड़ा हुआ है, ठीक है, इंटरेस्ट का, क्लियर।
Yes sir.
अब अपने को पता लगाने का है what would be the income chargeable under the head salary, salary पूछा है उसकी। तो सबसे पहले मैं उसकी बेसिक सैलरी लिखता हूं बेटा, बेसिक सैलरी दो लाख पच्चीस हजार इंटू ग्यारह, क्लियर?
Yes sir.
बोल दो ना प्लीज।
Yes.
उसके बाद DA in terms, DA in terms कितना है उसका? बारह परसेंट ऑफ बेसिक, करेक्ट। तो बेसिक का अगर मैं बारह परसेंट लूंगा तो आंसर आता है सत्ताईस हजार रुपए। कितना?
Sir.
सत्ताईस हजार रुपए को इंटू मल्टीप्लाई बाय इलेवन, तो डीए भी आ गया। Is it clear till here to everyone? ठीक है, अब सुनो जरा, अब असली मजा है। मुझे बताओ अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को आरपीएफ में कंट्रीब्यूट करता है तो बारह परसेंट ऑफ सैलरी तक तो माफ होता है ना,
Sir.
बोलो ना यार, 12% ऑफ सैलरी तक माफ होता है कि नहीं होता है? तो वो माफ हो जाए। तो ये जो एम्प्लॉयर आपके लिए कंट्रीब्यूट कर रहा है, स्टेप बाय स्टेप समझो, ये तो माफ है ना पूरा का पूरा, क्योंकि एम्प्लॉयर आपके लिए सिर्फ 11% कंट्रीब्यूट कर रहा है। क्लियर?
Yes sir.
तो इसको लिखकर माइनस करने का कोई सेंस नहीं बनता है। समझ आ रहा है क्या बोल रहा हूं? कि पहले लिखो और फिर बोलो नहीं 11% तो माफ है, अप टू 12% तो माफ होता है। Is everyone clear till here? अब इसके अंदर असली कैच क्या है मैं आपको बताता हूं। असली कैच इसके अंदर क्या है देखो, एम्प्लॉयर ने कितना कंट्रीब्यूट किया है, 3,04,920। कैलकुलेटर उठाओ सब लोग, कैसे आया कैलकुलेटर उठाओ। एम्प्लॉयर कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, 11% ऑफ बेसिक एंड डीए, करेक्ट? तो twenty four seven, twenty four lakh seventy five thousand आपकी बेसिक सैलरी है, यहां से चेक कर लो, ठीक है। और टू लाख नाइनटी सेवन आपका क्या है, डीए, तो टोटल कितना हो गया 2772, उसका 11% ले लो तो 3,04,920 आया। ये कंट्रीब्यूट एम्प्लॉयर ने किया, ठीक है, लेकिन ये कंट्रीब्यूट जो किया वो माफ है क्योंकि 11% तक है, करेक्ट। अब एक कानून है, अगर आपको याद होगा तो बहुत ही बारीक कानून है कि जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता है, जो कंट्रीब्यूशन होता है, अगर एम्प्लॉय 2.5 लाख से ज्यादा का कंट्रीब्यूट करता है, कितने से ज्यादा का,
ढाई।
तो उसके ऊपर वाला जो कंट्रीब्यूशन है उस पर जो इंटरेस्ट आएगा वो टैक्सेबल होता है। ये बहुत ही दो लाइनों में लिखा हुआ है, कहीं तो अपनी किताब के अंदर जाकर चेक करना, मैंने इस पे एग्जांपल भी लिखा था और उसमें मैं अभी पूरा प्रोविजन एक बार बोल देता हूं आपको, याद नहीं होगा तो, याद है तो बहुत अच्छी बात है, अप्रिशिएट। अगर एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट कर, अगर एक प्रोविडेंट फंड है, सुनो, रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड है, उसमें एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, दोनों कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, जैसे इस क्वेश्चन में हो रहा है, तो एम्प्लॉय का जो 2.5 लाख के ऊपर का कंट्रीब्यूशन है, 2.5 लाख के ऊपर जो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट कर रहा है उस पर जो इंटरेस्ट आएगा वो टैक्सेबल होता है। और अगर सिर्फ एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट कर रहा है, एम्प्लॉयर नहीं कर रहा है, सिर्फ कौन कर रहा है, सिर्फ एम्प्लॉय, यस यस करेक्ट संगीता, तो लिमिट 5 लाख है, याद आता है।
Yes sir.
अब मुझे बताओ यहां पर एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो कितने के ऊपर का एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट टैक्सेबल हो जाएगा बताइए? 2.5 लाख। सुनो जरा, सबको समझ में आ जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। मुझे बताओ एम्प्लॉय ने कितना कंट्रीब्यूट किया? अरे एम्प्लॉय कितना कंट्रीब्यूट किया, बोर्ड पे सब डेटा डाल के रखा हूं मैंने, 3,04,920, करेक्ट। अब 2.5 लाख से ज्यादा है,
Yes sir.
राइट?
Yes sir.
अब मुझे बताओ ये जो इंटरेस्ट आपको मिला है 49,325, मुझे बताओ ये इंटरेस्ट आपको टोटल अमाउंट पे मिला है?
Yes sir.
अब इसको आधा कर देने का, इसको
हाँ।
हाफ कर देने का। मुझे बताओ इसको अगर हाफ करोगे तो किसका इंटरेस्ट पता चलेगा?
एम्प्लॉय
एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का आधा आधा हो जाएगा, आधा करो 49,325 डिवाइडेड बाय 2, 24,663 आता है।
sir.
मुझे बताओ तो मैं बोल सकता हूं twenty twenty four six sixty three मुझे इस पर मिला है, फिर 24,663 इस पर मिला है।
Sir.
तो देखो मैंने लेफ्ट हैंड साइड पे कैलकुलेशन किया है, अगर 3,04,920 जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है उस पर 24,663 मिलता है, तो 2.5 लाख के ऊपर वाले कंट्रीब्यूशन पे कितना मिलेगा? कुछ समझ में आया मैं क्या कर रहा हूं? अरे बोलो बेटा, जब 3,04,920 पर 24,663 मिल रहा है तो 2.5 लाख के ऊपर कितना कंट्रीब्यूशन है बेटा? सिर्फ 54,920 है ना, तो उस पर कितना मिलेगा?
Sir.
4442, ये टैक्सेबल होगा। तो ये मैं इधर ऐड करूंगा और उसके बाद स्टैंडर्ड डिडक्शन लूंगा तो मुझे ये आंसर आएगा। चेक करो, जबरदस्त क्वेश्चन है। अरे is everyone clear?
Sir.
तो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन अगर, अच्छा ये वाला दोनों कंट्रीब्यूशन अगर 2,20,000 2,30,000 होता तो ये सब करने की मुझे जरूरत
नहीं थी।
नहीं होती। अब मुझे बताओ खुद से क्लिक होता तुमको ये क्वेश्चन? 2 घंटे बर्बाद कर देते थे तुम खुद के। ठीक है, जो काम मैंने तुमको कर दिया 10 मिनट के अंदर, ठीक है, ये मैं शेयर कर दूंगा आपके साथ, don't worry. ठीक है बेटा, बढ़ू आगे कि नहीं बढ़ू?
Yes sir.
इसलिए मैंने बोला सेशन एंड अटेंड करना है, नहीं तो गड़बड़ होगी तुमको। बहुत बार ऐसा होता है कि सेम टू सेम उठा के लोग एग्जाम में एमसीक्यू डाल देते हैं, बहुत बार ऐसे होता है, कॉपी पेस्ट कर लेंगे नंबर बदल के लोग। अब अगला क्वेश्चन तो बाय हार्ट करने की बात है, बाय हार्ट है तो अगला क्वेश्चन आ जाएगा, बाय हार्ट नहीं है तो नहीं आएगा। X Y Z limited provides a car below 1600 CC, 1.6 litre 1600 होता है ना,
Yes sir.
Driver के साथ दिया, ठीक है, partly official partly personal purpose के लिए। एक्सपेंसेस कौन पे कर रहा है? कंपनी पे कर रही है, ड्राइवर भी दे रहा है। तो याद करो ये सबसे आखिरी वाले कैटेगरी में आता है अपनी किताब के अंदर, डी कैटेगरी में, याद आता है? ए बी सी डी चार कैटेगरी था कार का। पहला वाला एक्सक्लूसिवली फॉर बिजनेस पर्पस, दूसरा वाला एक्सक्लूसिवली फॉर पर्सनल पर्पस, तीसरा वाला गाड़ी एम्प्लॉय की है लेकिन मेंटेनेंस एम्प्लॉयर दे रहा है, याद आ रहा है?
Yes sir.
और चौथा वाला गाड़ी भी एम्प्लॉयर की है, मेंटेनेंस भी एम्प्लॉयर दे रहा है और एम्प्लॉय दे रहा है, उसमें दो अलग थे। तो मुझे बताओ गाड़ी किसकी है?
Employer.
Employer की। मेंटेनेंस कौन दे रहा है? एम्प्लॉयर।
Employer.
Driver भी दे रहा है, तो एम्प्लॉयर मेंटेनेंस दे रहा है, तो उसके लिए डायरेक्ट लिमिट थी, आपको याद है, 1800 रुपया पर मंथ फॉर मेंटेनेंस और 900 रुपया ड्राइवर के लिए, याद आता है?
Yes sir.
अरे बोलो बेटा यार।
Yes.
तो 32,400 तुम्हारा क्या हो जाएगा, जल्दी बोलो, टैक्सेबल हो जाएगा। क्लियर?
Yes sir.
अब मिस्टर राघव है, ये तो बहुत आसान है। मिस्टर राघव के पास 3 घर है, 3 घर बोल सकता है कि सेल्फ ऑक्यूपाइड?
No sir.
तो उसका आंसर क्या आएगा? 2 हाउस, क्या
Let out, deemed to be let out.
नहीं नहीं, टू हाउस सेल्फ ऑक्यूपाइड ना बेटा,
हाँ sir,
to house self occupied, और एक घर को क्या बोलना पड़ेगा?
Deemed to be let out.
DLOP, ठीक है। बीच बीच में ऐसा चिंदी क्वेश्चन भी आते रहते हैं, ठीक है। Is it clear? बढ़ो आगे।
Yes sir.
अब ये वाला भी बहुत चिंदी है। अरियर्स ऑफ रेंट मिला, अरियर्स ऑफ रेंट मिला तो टैक्सेबल होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
उसमें से स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा आपको? पिछले साल का अरियर्स इस साल मिला तो,
Yes.
अरे बोलिए ना, अनरियलाइज रेंट रिकवर होता है, अरियर्स ऑफ रेंट रिकवर होता है तो 30% स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है कि नहीं मिलता है? मिलता है। तो 90,000 आपको पिछले साल का अरियर्स ऑफ रेंट मिला है, उसमें से 30% माइनस करोगे तो 63,000 आएगा। क्लियर?
Yes sir.
Yes sir.
अब हाउस प्रॉपर्टी आ गया ना, इजी इजी क्वेश्चन आ गए। क्लियर? <laughs>
Yes sir.
सैलरी चैप्टर संभालो बेटा। चलो इसका आंसर दो सब लोग। Mister Vikas took a loan of 15 lakh rupees 10% for construction of what? House, self occupied house. The construction of house began in 2020 and was completed on 30th June. तो मुझे बताओ अगर यहाँ पर कंप्लीट हुआ है तो क्या मैं बोल सकता हूँ 1 अप्रैल 2020 से लेकर 31 मार्च 2022 तक का पीरियड प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड? देखो क्वेश्चन बराबर से, पिछले साल जिस साल कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होता है उसके पिछले साल तक का पीरियड प्री कंस्ट्रक्शन होता है कि नहीं? तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कितने साल है? 2 साल। 15 लाख इंटू 10%, 2 साल। इसका कितने साल में डिवीजन डिडक्शन मिलता है आपको?
5 years.
5 ईयर। तो 60,000 रुपया हर साल मिलेगा, प्लस करंट ईयर का इंटरेस्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
Yes sir. Yes sir.
Current year का भी 1.5 लाख मिलेगा, तो 60,000 प्लस 1.5 लाख। लेकिन मैक्सिमम एसओपी में आपको कितना मिलता है बेटा? 2 लाख ही मिलेगा। ऐसे अपन ने क्वेश्चन बहुत सारे क्लास में किए, यस और नो?
Yes sir.
हाँ, अब मेरे को बताओ इसने इंटरेस्ट पे नहीं किया, फर्क पड़ता है कि कुछ? इंटरेस्ट को क्या पे करना जरूरी है डिडक्शन लेने के लिए, क्या अक्रूअल बेसिस पर भी मिलता है?
No Accrual पर मिल जाता है। Accrual.
मिलेगा। म्युनिसिपल टैक्स पेमेंट पे मिलेगा, राइट?
Yes sir.
म्युनिसिपल टैक्स के लिए गवर्नमेंट ने बोला है पे करो तो डिडक्शन मिलेगा। Are you clear? I hope it is clear. बढ़ो आगे।
Sir.
अब हाउस प्रॉपर्टी खत्म हो गया, पीजीपीपी में आ जाओ, ठीक है। पीजीपीपी का पहला क्वेश्चन क्या है? मिस्टर एक्स ने एक असेट अक्वायर किया 2016-17 में साइंटिफिक रिसर्च के लिए, ठीक है। अब साइंटिफिक रिसर्च का डिडक्शन क्लेम करोगे आप, करोगे कि नहीं करोगे?
Yes sir.
डिडक्शन क्लेम कर लिया, कितना परसेंट? 100% डिडक्शन मिलता है ना आपको।
Yes sir.
Yes sir.
उसके बाद आपने वो असेट को नॉर्मल बिजनेस में लेकर आ गया, तो उसका कॉस्ट क्या होगा बताओ?
Nil.
नील होगा, उस पर डेप्रिसिएशन थोड़ी मिलने वाला है तुमको, याद आता है?
Yes sir.
क्योंकि ऑलरेडी आपने पूरा का पूरा डिडक्शन उसको क्लेम करके बैठे हो सेक्शन 35 में। क्लियर?
Yes sir.
Yes sir.
चलो ठीक है। अब ये आपका पार्टनरशिप फर्म का प्रोविजन है। मिस्टर सी Aged 35 years, working partner है। In BCD a partnership firm with equal profit sharing ratio. During the previous year 22-23, the firm has paid remuneration to Mr. B, Mr. C, Mr. D being working partner of 2 lakh each. तीनों को कितना रेम्यूनरेशन दिया? 2 लाख रुपए का, दो दो लाख मतलब total 6 lakh. The firm has paid an interest of 1,20,000 in toto. In toto क्या होता है सर ये? इन टोटो एक लैटिन फ्रेज है, ग्रीक फ्रेज है, इसका मतलब होता है इन टोटलिटी। ठीक है, पहले मुझे भी लगा टोटो क्या है भाई, टोटो का ऐसा कोई वर्ड है लैटिन में, ग्रीक में, जिसको बोला जाता है इन टोटलिटी। तो तीनों पार्टनर को मिलाकर उसने कितना इंटरेस्ट पे किया बोलिए? 1,20,000। क्वेश्चन आगे पढ़ते हैं। Which is within the prescribed limit of 12%. The firm had a loss of 1,20,000 after debiting remuneration and interest on capital. अपने को बताने का है, आप सीए हो, मिस्टर सी के। In the process of computing his total income, what would be his taxable remuneration from the firm? अब अपने को उसका रेम्यूनरेशन बताना है। अब मुझे आप लोग बताओ, रेम्यूनरेशन निकालने के लिए अपने को क्या चाहिए बताइए?
Profit.
Book profit याद आता है?
Yes.
अब बुक प्रॉफिट कैसे निकालते हो आप? बुक प्रॉफिट कुछ नहीं है, पीजीबीपी है। सिर्फ पीजीबीपी में क्या एड बैक कर देने का? रेम्यूनरेशन एड बैक कर देने का। याद आता है कुछ?
Yes sir.
तो अब इसका पीजीबीपी कितना है? इसका पीजीबीपी लॉस है, देखो 1,12,000 दिखता है?
Sir.
बोल दो ना यार, इसका लॉस है पीजीबीपी। देखो ना क्वेश्चन में दिया लॉस कर रहा है वो, देखो 1,12,000 का लॉस है सब डेबिट करने के बाद, तो ये लॉस है उसका, पीजीबीपी में लॉस है, तो पीजीबीपी में एड बैक करो रेम्यूनरेशन, 6 लाख रुपए रेम्यूनरेशन एड बैक हो जाएगा, correct?
Sir.
Interest add back नहीं करने का अगर 12% तक है तो। अगर 12% से ज्यादा होता ना इंटरेस्ट, तो मैं क्या करता, इंटरेस्ट भी डिसअलाउ कर देता 12% के ऊपर, क्योंकि इंटरेस्ट सिर्फ कितना अलाउड है, अप टू 12%, याद है ना ये?
Yes sir.
तो इंटरेस्ट अलाउ नहीं कर रहा हूं क्योंकि it is within the limit, check करो। अब ये ऐड करने के बाद मेरा बुक प्रॉफिट आता है 4,88,000। अगर बुक प्रॉफिट 4,88,000 है तो लॉ क्या बोलता है? लॉ बोलता है up to 3,90% of book profit, याद है? अरे बोलो यार। और अबाउ 3,60% ऑफ बुक प्रॉफिट का डिडक्शन मिलेगा आपको। तो ये दोनों अगर मैं ऐड कर दूं, ठीक है, 2,70,000 डिवाइडेड बाय 1,12,800 कितना आता है देखो, 2,70,000 प्लस 1,12,800, 3,82,000 समथिंग आता है, ठीक है। उसको मैं डिवाइड बाय 3 करूंगा क्योंकि तीनों पार्टनर का नहीं पूछा है, मिस्टर सी का पूछा है। मिस्टर सी की बात करो तो आंसर आ जाएगा 1,27,600। Is it clear? अरे बोल दो भाई, लंबी खामोशी क्यों छाई है जीवन में तुम्हारे? 2 महीने पहले तो बड़ी मस्ती करते थे तुम लोग, हाँ आवाज ही नहीं निकल रही आज।
बोलो कुछ तो बोलो बेटा, क्लियर है? चलो ठीक है। अब ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसका फटाक से आंसर कर सकते हैं तुम लोग। Mister Shahid a wholesale supplier, जहां पर भी डाउट होएगा रोक लो मुझे, ठीक है, मैं बता दूंगा और एक बार। Provides you with the following details. Cash payment किया इसने, आपने को बताना है फोर्टी एट थ्री अट्रैक्ट होगा क्या? फोर्टी एट थ्री याद है ना, कैश पेमेंट पे अट्रैक्ट होता है कैश एक्सपेंस, कितने के ऊपर? टेन थाउजेंड के ऊपर अगर कोई कैश एक्सपेंडिचर करते हो, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, तो पहले अपन ने लोन रीपे किया, क्या लोन रीपे करने पर फोर्टी एट थ्री अट्रैक्ट होता है? कैश में लोन रीपे किया, बोलो ना, नहीं अट्रैक्ट होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए फोर्टी एट थ्री। उसके बाद आपने मशीनरी खरीदा पंद्रह हजार रुपए की कैश में, नहीं अट्रैक्ट होगा, फोर्टी एट थ्री सिर्फ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए। हाँ, उसके बाद आपने इलेक्ट्रिशियन को कुछ पैसा दिया, कुछ रिपेयर विपेयर किया उसने, यस, वो कवर होगा फोर्टी एट थ्री में। क्लियर है? अरे बोलो यार, कवर होगा। सुनो गौर से सुन लो पहले मेरी, मेरी पूरी बात, फिर मैं बात करता हूं। उसके बाद तुमने अनरजिस्टर्ड डीलर से किया, वो भी कवर होगा फोर्टी एट थ्री में, ठीक है। अब सुनो क्वेश्चन बराबर से पढ़ने का। क्वेश्चन बोलता है अगर शाहिद फोर्टी फोर एडी ऑप्ट करता है, क्या ऑप्ट करता है?
Forty four eight.
फोर एडी, तो फिर तो कुछ भी डिसअलाउ नहीं होता है, याद है कि नहीं? अरे फोर्टी फोर एडी में तो पीजीबीपी के कोई भी डिसअलाउंस और कोई भी डिडक्शन कुछ नहीं करना होता है, वो तो डायरेक्टली आठ परसेंट छह परसेंट लेके खत्म करो, यस और नो? तो ये पूरी कहानी तुमको कंफ्यूज करने के लिए डाला है, ये लाइन पढ़ना बहुत जरूरी है एंड में, no PGBP disallowance applicable now, is it clear?
Yes
चलो फोर्टी फोर एडी पे अभी एक सवाल और आ गया। फोर्टी फोर एडी टर्नओवर कितना है तुम्हारा? एक सौ तीस लाख टर्नओवर है, फोर्टी फोर एडी मिलेगा? मिलेगा दो करोड़ तक। अच्छा, पच्चीस लाख अकाउंट पे ही चेक से रिसीव किया तो छह परसेंट, करेक्ट?
sir.
पचास लाख कैश रिसीव किया तो आठ परसेंट, करेक्ट? पच्चीस लाख वापस से अकाउंट पे ही ड्राफ्ट से रिसीव किया, वो भी ड्यू डेट के पहले, तो छह परसेंट, करेक्ट? ड्यू डेट तक अगर आप चार मोड से ले लेते हो, कौन से वो चार लेजेंडरी मोड्स बताइए?
Yes.
ECS, account पे ही चेक, अकाउंट पे ही ड्राफ्ट और, और फिर बाद में such other electronic mode. Cross check चलेगा क्या? क्रॉस चेक
No sir.
क्या लिखा होना चाहिए उसके ऊपर?
Account पे
अकाउंट पे ही, क्लियर? और बचा हुआ तीस लाख मिला नहीं तो उस पर आठ परसेंट, क्लियर? पैसा मिल जाना चाहिए due date of filing of return तक, क्लियर? तो ये बीस, ये पच्चीस और ये पच्चीस मिलाकर पचास लाख, सिक्स परसेंट, और ये पचास और ये तीस मिलाकर अस्सी लाख, उसमें आठ परसेंट, टोटल देख लो nine point four lakh. Is it clear to all of you? Please बोलिए।
अरे बोलो भाई, क्लियर है बेटा? ठीक है, आ जाओ अब कैपिटल गेन्स के कुछ क्वेश्चंस। क्या किया इसने? Building was acquired in 1995। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। बिल्डिंग कब अक्वायर किया? 95 में। ये तुम्हारा ओरिजिनल कॉस्ट है, 80 लाख में बेच दिया, ठीक है। अब fair market value of land on 1/4/2001 is 25 lakh, but stamp duty value on 1/4/2001 is 22 lakh. बताओ क्या कॉस्ट लोगे?
पच्चीस लाख।
पच्चीस लाख।
25 लाख नहीं लोगे, 22 लाख लोगे। जाके प्रोविजन पढ़ो। अगर 2001 के पहले लैंड और बिल्डिंग खरीदा है तो आपको कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को कंपेयर करना है एफएमवी और stamp duty value whichever is lower से, और फिर विचएवर इज हायर करना है। कुछ याद आता है? लैंड एंड बिल्डिंग के लिए आपको कंपेयर करना है विथ व्हाट? याद नहीं है तुमको? नहीं याद है? बोलो, याद नहीं है तो किताब बताता हूं तुम्हारी, रुक जाओ,
सर याद नहीं है। खोल ली।
ठीक है। खोल ली किताब, पहले चैप्टर में ही होगा, देखो पहले चैप्टर में ही होगा।
सर 7.7 है।
CA INTER LIVE BATCH। अरे कहां चली गई तुम्हारी किताब यार? चलो ठीक है, मैं अपना प्रोविजन बोलता हूं यार। चलो कहां था मैं? यहां था। तो आपको क्या कंपेयर करना है? सुनो, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना है कॉस्ट बोलो? 20 लाख।
20 लाख।
Point number 1, compare with lower of stamp duty value और FMV on 1/4/2001। Stamp duty value कितनी है? 22 लाख। एफएमवी कितनी है? 25 लाख। इन दोनों में से जो लोअर है वो इधर आएगा, कितना है?
Yes sir.
22 लाख। फिर इन दोनों में से जो हायर है वो आपका final cost. Are you clear?
Yes sir.
तो दैट्स इट, यही क्वेश्चन है। 22 लाख आपका कॉस्ट है, बेच कभी रहे हो 2022-23, 22-23 का इंडेक्सेशन कितना है देखो 331, ये तो याद है ना सबको, 331 डिवाइडेड बाय पहले साल का इंडेक्सेशन कितना है 100 है।
Yes sir.
ये कैलकुलेशन करोगे सेल कंसिडरेशन में 71 लाख, सेवन लाख एटीन थाउजेंड आएगा। Is it clear to all of you? Please tell me.
Yes sir.
Yes sir, clear.
Question number 22, इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है सर, गौर से देखो। Mister A transfer the following asset, क्या क्या बेचा उसने? सबसे पहले उसने घर बेचा, 8 करोड़ में बेचा, इंडेक्स कॉस्ट 6 करोड़, ठीक है। उसके बाद उसने ज्वेलरी बेचा, 3 करोड़ में बेचा, इंडेक्स कॉस्ट 2 करोड़, ठीक है। डेट ऑफ ट्रांसफर ये है। अभी Mister A bought a new house on 1/4/2021 for 1 crore rupees and on 28th of Feb 2023 deposited 3 crore rupees in capital gain account scheme. अब रुक जाना, ठीक है।
डेट ऑफ ट्रांसफर ये है, सुनो, घर बेचा आपने 25 नवंबर को, अब इसके पिछले एक साल में अगर आपने कोई घर खरीदा है, ठीक है, तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा पिछले एक साल में? भाई घर बेचकर पिछले एक साल में घर खरीदो या अगले दो साल में घर खरीदो, याद है?
या तीन साल।
या तीन साल में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर दो, याद है?
यस सर, याद है।
अब मुझे बताओ ये डेट बराबर से बोर्ड पे देखो, डेट ट्रांसफर कब किया और खरीदा कभी? क्या ये एक साल के अंदर खरीद रहे हो आप पिछले? अरे पिछले एक साल में खरीद रहे हो कि नहीं खरीद रहे हो? ये डेट आ रही है क्या पिछले एक साल में?
नहीं सर।
नहीं आ रही है, एक साल के पीछे की डेट है ये, चेक करो। अरे एक अप्रैल 2021 एक साल के पीछे हो गया ना,
Yes sir.
इसका एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, छोड़ो। अच्छा ये जो कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में पैसा डाला है उसका मिलेगा क्या? बोलो। अरे भाई ये कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में पैसा डाला है ना आपने, अरे भाई अगर आपको घर नहीं खरीदना है तो आप ड्यू डेट के पहले पैसा डाल दो, है क्या नहीं ऐसा कानून?
Yes sir.
तो आपने कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में कितना पैसा डाला बोलो?
Crore.
तीन करोड़ रुपीस डाल दिया, ठीक है। अब अगले साल आपने पै-, पैसा विड्रॉ किया। On 30th July 2023, Mr. A withdrawn 3 crore rupees from capital gain account scheme and acquired a residential property of 2.5 crore. What would be the capital gains in the hands of Mr. A for AY 23-24 if expenses in connection with transfer of jewelry were 2 lakh rupees? ठीक है, अभी आराम आराम से अपने को एक एक कर, एक एक चीज बैठ के बात करना पड़ेगा, ठीक है। अब आराम से, जल्दबाजी नहीं करो, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा प्रॉपर पूरा प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही डाल दिया इन्होंने। अब उठा के शुरू करो। सबसे पहले आपने क्या बेचा बोलो?
Residential
रेजिडेंशियल बेचा हाउस, कितने में बेचा?
आठ करोड़।
आठ करोड़। खरीदा कितने में था? इंडेक्स कॉस्ट छह करोड़। तो ये तो पूरा माफ हो गया, क्लियर? क्यों माफ हो गया? क्योंकि आपको दो करोड़ रुपए का गेन है और आपने तीन करोड़ रुपया कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में डिपॉजिट कर दिया है। Are you clear? अरे बोल दो ना यार, ये तो पूरा एग्जेम्प्ट हो गया कि नहीं हो गया?
Yes sir.
अब ज्वेलरी की बात करो, ज्वेलरी क्या किया आपने? तीन करोड़ में बेचा,
Sir.
लेकिन उस पर दो लाख रुपए का ट्रांसफर एक्सपेंस है, करेक्ट?
Sir.
तो दो लाख रुपए का अगर ट्रांसफर एक्सपेंस है तो तुम्हारा नेट कंसिडरेशन कितना हो गया? 2.98 करोड़।
Yes sir.
जल्दी बोलो भाई, जल्दी बोलो, ठीक है। और देखो बहुत बारीकी से सुनना, तो आपका ज्वेलरी का कैपिटल गेन्स एलटीसीजी 98 लाख, क्लियर?
Sir.
हाँ, जस्ट इतना कंफर्मेशन दे दो, घर का कैपिटल गेन्स माफ है, ये क्लियर है सबको?
Yes sir.
और ज्वेलरी का फिलहाल 98 लाख रुपीस का कैपिटल गेन्स है, क्लियर?
Yes sir.
हाँ, अब मुझे बताओ, घर के लिए आपने, आपने, अ, ड्यू डेट के पहले कितना पैसा जमा किया कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में?
तीन।
तीन करोड़ रुपया क्या घर के लिए यूज किया आपने?
हाँ, क्या घर के लिए 3 करोड़ रुपया यूज किया?
नहीं।
कितना यूज किया घर के लिए? 2.5 करोड़ यूज किया, करेक्ट?
Yes.
अरे बोलो ना यार। अब मुझे आराम से सोचना और मुझे बताना। इधर देखो, बहुत बारीकी से सुनना। आपने 2 करोड़ रुपए का गेन किया, 2 करोड़ का गेन किया, तो पहला सवाल तो यह उठेगा, जब 2 करोड़ का गेन किया तो 3 करोड़ डिपॉजिट क्यों किया, जरूरत थी क्या?
Yes sir.
अरे भाई 2 करोड़ रुपए के गेन को बचाने के लिए 3 करोड़ की क्या जरूरत थी आपको? 2 करोड़ ही डिपॉजिट करना था ना आपको, 2 करोड़ से काम चल जाता कि नहीं चल जाता?
Yes sir.
तो वो 2 करोड़ रुपया तो मैंने जो डिपॉजिट किया वो तो इस कैपिटल गेन्स में यूज हो गया, करेक्ट? अब मतलब मैंने एक्स्ट्रा और डिपॉजिट किया और उससे घर खरीदा ना 50 लाख रुपए का, करेक्ट और नॉट?
Yes sir.
अरे जल्दी बोलो यार। तो जो एक्स्ट्रा देखो वापस से सुनना, मैं, मुझे, मैंने टोटल कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जल्दी बोलो कितना डिपॉजिट किया?
तीन करोड़।
3 करोड़ डिपॉजिट किया, ठीक है। अब 3 करोड़ रुपया डिपॉजिट करने के बाद मैंने क्यों डिपॉजिट किया? क्योंकि मुझे दो किस्म के कैपिटल गेन्स हो रहे हैं, एक क्या बेचने पर घर और एक ज्वेलरी बेचने पर, दोनों लॉन्ग टर्म है।
Sir.
अब याद करो, घर बेचकर घर खरीदोगे तो 54 एप्लीकेबल है,
Yes sir.
और अगर कोई दूसरा लॉन्ग टर्म असेट बेचकर घर खरीदोगे तो 54 एफ एप्लीकेबल है। याद है कि नहीं याद है ये? तो पहले मुझे बोलो, घर बेचकर मैंने घर खरीद लिया,
Yes sir.
2 करोड़ रुपया वहाँ यूज हो गया। अब मैंने जो घर खरीदा वो कितने का है बताओ?
ढाई करोड़।
2.5 करोड़ का है। तो बचा हुआ 50 लाख रुपया मैं 54 एफ में क्लेम करूँगा ना यार, ज्वेलरी के अगेंस्ट। अरे are you able to understand और नॉट?
Yes sir.
लेकिन 54 एफ में एक दिक्कत है, गवर्नमेंट बोलती है कि पूरा कंसिडरेशन इन्वेस्ट करने का, गेन इन्वेस्ट करने से काम नहीं चलेगा, इसलिए यहाँ पर आपको प्रोपोर्शनेट एग्जेम्पशन मिलेगा। याद आता है आपको? मेरे एग्जाम्पल में मैं देता था 60 लाख रुपए का गेन बचाने के लिए पूरा 1 करोड़ का कंसिडरेशन इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अरे यार, तो यहाँ पर आपका गेन पूरा माफ नहीं होगा, प्रोपोर्शनेट माफ होगा। कितना? लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जितना भी हुआ आपको, multiplied by investment in new house divided by net consideration. कुछ समझ आया क्या बोल रहा हूँ मैं आपको? पूरा कैपिटल गेन्स माफ नहीं होता। कब माफ होगा? मुझे अगर पूरा कैपिटल गेन्स माफ करना होता ना यहाँ पर ज्वेलरी का, तो मुझे क्या करना चाहिए था बोलो? 2.98 करोड़ का नया घर खरीदना चाहिए था। Are you clear?
Sir.
लेकिन मैंने नया घर सिर्फ कितने का खरीदा? 50 लाख रुपए का। क्लियर? ये नहीं बोल सकते हो 2.5 करोड़, क्योंकि 2.5 करोड़ तो 2.5 करोड़ में से 2 करोड़ तो ऊपर वाले एग्जेम्पशन में यूज कर लिया ना। अभी एक ही घर को 2 सेक्शन में एग्जेम्प्ट करवाओगे क्या? अरे समझ आ रहा है क्या क्या बोल रहा हूँ?
Yes sir.
देयरफॉर 50 लाख रुपए का एग्जेम्पशन मैं यहाँ नीचे लूँगा, तो 98 लाख मेरा कैपिटल गेन्स है into cost of new asset divided by net consideration, सोलह लाख चौवालीस हजार टू नाइंटी फाइव एग्जेम्प्ट आता है। अब अगर 98 के कैपिटल गेन्स में से ये माइनस करोगे तो देखो ये टैक्सेबल आ जाएगा। Is it clear to all of you? Please tell me.
तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। ये क्वेश्चन नहीं बना रहे लोग, ये लोग एमसीक्यू नहीं बना रहे, ये लोग प्रॉपर क्वेश्चन डाल देते हैं एमसीक्यू के अंदर, नीचे चार आंसर डाल देते हैं और कुछ नहीं। इसमें सिर्फ आपको कुछ नहीं करना है, सम सॉल्व नहीं करना है, बाकी रफली में तो करना ही पड़ेगा। लेकिन डोंट वरी, इतने बड़े बड़े क्वेश्चन जनरली ये लोग एग्जाम में नहीं पूछते, क्योंकि इसको सॉल्व करने में बहुत टाइम जाएगा। दो मार्क के लिए सेंस ही नहीं बनता इतना करना, छोड़ दो इससे अच्छा तो दो मार्क के लिए, यस और नो।
Yes sir.
बीस बीस पंद्रह मिनट थोड़ी हम लोग उस पर सम करते बैठेंगे एग्जाम के अंदर। अब इस क्वेश्चन के अंदर आते हैं, ये भी कैपिटल गेन्स पे एक और क्वेश्चन है। Mister Vishal and Guha sold their residential house property in Pune three crore and Guha ने, आ, चार करोड़ में बेचा। चलो ठीक है, तो मैं यहाँ पर देखो कैलकुलेशन करना शुरू कर रहा हूं। विशाल ने कितने में बेचा? तीन करोड़, गुहा ने चार करोड़ में। अब दोनों ने घर पर खरीदा कभी था, the house property was purchase by them twenty five months back. twenty five months back मतलब क्या हो गया हाउस प्रॉपर्टी?
Long term.
चौबीस महीने के बाद घर लॉन्ग टर्म हो जाता है। इंडेक्स कॉस्ट कितना है? एक करोड़ और एक करोड़ पिछहत्तर लाख, तो एक करोड़ एक करोड़ पिछहत्तर लाख कैपिटल गेन्स आ गया। Clear?
Yes sir.
Now Mister Vishal purchase two residential house in one in Delhi and one in Agra for seventy lakhs and eighty lakhs. मुझे बताओ, घर बेच के दो घर खरीदने का ऑप्शन है कि नहीं मेरे पास? अगर मेरा कैपिटल गेन दो करोड़ रुपए तक है तो once in a life time option याद है आपको?
Yes sir, याद है।
घर बेचकर घर खरीदने का, दो घर खरीदने का ऑप्शन है, once in a life time option है कि नहीं अगर गेन दो करोड़ तक है तो? तो यहां पर मुझे सत्तर लाख रुपए का ये एग्जेम्पशन मिल जाएगा और अस्सी लाख रुपए का ये।
Yes
क्लियर?
sir.
अरे बोलो भाई, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बोलो ना यार।
मिलेगा।
अब देखो उसने आज एनएचएआई में भी कुछ इन्वेस्टमेंट किया है। चलो आगे पहले गुहा का पढ़ते हैं। On the same date Guha also purchase two house, Pune में अस्सी लाख का और पिछहत्तर लाख का। अब गुहा को दोनों नहीं मिलेगा क्योंकि गुहा का कैपिटल गेन दो करोड़ के ऊपर है। चेक करो, आर यू क्लियर?
Yes sir.
तो जिसका कैपिटल गेन दो करोड़ तक है उसको दो घर खरीदने का ऑप्शन है। मैंने एग्जांपल दिया था कि बहुत आ, अमीर एरिया में आप रहते हो तो वहां से घर बेच के थोड़े से कम पॉश एरिया में चले जाओ और दो घर खरीद लो। यस,
Sir.
तो गुहा को एक घर मिलेगा। कौन सा घर लेने का? ऑब्वियसली जिसका कॉस्ट ज्यादा है वो लेने का। क्लियर?
Yes sir.
तो वो ले लिया मैंने। देयरफॉर देखो इसको तो अभी और आगे उन्होंने बॉन्ड वॉन्ड भी खरीदा है कुछ। Both of them have invested thirty lakhs in NHAI and thirty lakhs in RECL। तो सिक्सटी लैक्स तो नहीं मिलेगा। दोनों में आपको कितना सेक्शन डिडक्शन मिलता है जल्दी बोलो बेटा? फिफ्टी लाख रुपीस का, फिफ्टी फोर ईसी। कौन सा सेक्शन है ये? मिलता है ना एनएचएआई और आरईसी के बॉन्ड्स यार, पचास लाख रुपए तक वो मिल जाएगा आपको। ठीक है, तो ऐसा करने पर विशाल की कैपिटल गेन जीरो हो जाती है और गुहा की कैपिटल गेन्स में नाइंटी फाइव लाख रुपीस का कैपिटल गेन्स आ जाता है। वो आंसर नंबर सी है। Is it clear? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मिस्टर राम इंडियन रेजिडेंट है, उसने क्या खरीदा? रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी खरीदा एट ग्वालियर। कभी खरीदा? अट्ठाईस, अट्ठाईस लाख रुपए में खरीदा, साढ़े अट्ठाईस लाख। अब गड़बड़ नहीं करना, जल्दी से बोलो उसका कॉस्ट क्या होगा। साढ़े अट्ठाईस लाख कॉस्ट है, फेयर मार्केट वैल्यू इतनी है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू इतनी है, one four two thousand one की। कॉस्ट क्या लेने का जल्दी बताओ।
Thirty two point four lakh.
अब 32.4 लोगे, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू से ज्यादा कॉस्ट नहीं हो सकता है। क्लियर? अब उसने क्या किया, व्योमेश को घर बेचने का सोचा और उसे एडवांस ले लिया और एडवांस हड़प लिया, फॉरफिट कर लिया, ठीक है, एडवांस फॉरफिट कर लिया उसने, ठीक है। तो मुझे बताओ एडवांस फॉरफिट कर लिया, अब क्या करूं मैं? 2014 के पहले अगर कोई एडवांस फॉरफिट करता है तो क्या करना होता है बताइए?
Cost of acquisition
cost of acquisition से माइनस करना होता है अनुज, ऐड नहीं, ठीक है। यहां से माइनस हो जाएगा, चेक करो, इज इट क्लियर? और 14 के बाद फॉरफिट किया तो
I F O F
income from other source में टैक्सेबल हो जाएगा। परफेक्ट बेटा, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स माना जाएगा वो, ठीक है। लेकिन यहां पर 2014 के पहले फॉरफिट किया तो माइनस करो, फिर उसके बाद उसको क्या कर दो, इंडेक्स कर दो, दैट्स इट, खत्म हो गया। Is it clear? उसके बाद उसका इंडेक्सेशन ले लेना है आपको, बस और कुछ नहीं करना है। अगला सवाल बड़ा ही आसान सवाल है, आईएफओएस पे आ गए अभी हम लोग, ठीक है। कैपिटल गेन्स के क्वेश्चन खत्म हो गए। देखो हर क्वेश्चन, हर चैप्टर पे उन्होंने थोड़े थोड़े क्वेश्चंस डाले, बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन डाले। अब एक बंदा है 61 ईयर्स का, 12 लाख रुपया डिविडेंड कमा रहा है, ठीक है। अब डिविडेंड कमाने के लिए उसने लोन लिया कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए, तो कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए उसने जो लोन लिया उस पर वो क्या भर रहा है, इंटरेस्ट भर रहा है। तो बताओ इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है डिविडेंड के अगेंस्ट?
yes sir मिलता है।
कितना मिलता है? 20% मिलेगा, चेक करो, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। अब 20% कितना हो जाएगा, 2.4 लाख। Is it clear? तो 3 लाख नहीं मिलेगा, 2.4 लाख मिलेगा। इसके लिए आपका आंसर है 9,60,000। क्लियर है सबको?
Yes.
हाँ, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूं मैं। Mister Vikas transfers what 600 unlisted shares. अगर आप किसी को अनलिस्टेड शेयर्स बेचोगे, क्या बेचोगे?
Unlisted share.
तो आपका सेल कंसिडरेशन 50 सीए के हिसाब से आएगा, सेल प्राइस और एफएमवी व्हिचएवर इज हायर। याद आता है?
Yes.
अनलिस्टेड शेयर, जैसे स्टैम्प, जैसे लैंड एंड बिल्डिंग बेचने पे आप sale consideration stamp duty value से कंपेयर करते हो कि नहीं करते हो? वैसे ही अनलिस्टेड शेयर्स बेचोगे अगर किसी को तो selling price will be compared with what? Market value, whichever is higher वो आपका कॉस्ट होगा, ठीक है, वो आपका सेल प्राइस होगा। तो sale price whichever is higher as per 50 CA, cost क्या है? डायरेक्टली दिया है इंडेक्स कॉस्ट 4,25,000, 90,000 कैपिटल गेन्स, ठीक है। तो ये मेरे लिए कैपिटल गेन्स है। अब सुनो जरा, बायर के लिए क्या है? याद है बायर अगर 50,000 से सस्ता सामान खरीदता है आपसे तो income from other source gift.
Yes sir.
अरे बोलो भाई, बायर अगर 50,000 से सस्ता खरीदता है आपसे, लैंड खरीद रहा है, बिल्डिंग खरीद रहा है, ज्वेलरी खरीद रहा है, शेयर खरीद रहा है, गिफ्ट है क्या नहीं उसके हाथ में?
Yes.
तो बायर कितना सस्ता खरीद रहा है? पांच लाख पंद्रह की चीज तीन लाख पचास में खरीद रहा है वो, एक लाख पैंसठ टैक्सेबल। तो सेलर को 90,000 कैपिटल गेन्स, बायर को one lakh sixty five other source. Is it clear all of you? Please tell me.
Yes.
Yes.
क्वेश्चन नंबर 27 तो बहुत बचकाना है। Mister Vikas received a gold ring worth rupees 60,000 on occasion of his daughter's wedding from the best friend Mister Vishnu. क्या होगा बोलो? टैक्सेबल है। बहुत अच्छा पॉइंट है, क्लास में भी ऐसा पॉइंट आया था, याद है?
यस सर।
शादी तेरी नहीं है, शादी किसकी है?
उसकी डॉटर।
तो बेटी को मिलेगा तो माफ है, यस और नो?
Yes sir.
पूरे खानदान वालों को मिलेगा तो थोड़ी माफ है। अच्छा, Mister Vishnu also gifted a gold chain to Kavya, ये क्या होगा बताओ? उसकी बेटी को भी दिया, बोलो, उसकी शादी पे, बोलो ना जल्दी बेटा।
Exempt.
ये एग्जेम्प्ट हो जाएगा ना जो शादी पे बेटी को मिला। अच्छा, पहला वाला क्यों टैक्सेबल है? पिताजी को मिल रहा है, पिताजी की शादी नहीं है, यस और नो?
Yes sir.
हाँ, ऐसा क्लास में भी एक एग्जांपल आया था जहाँ पर आप लोगों ने गड़बड़ की थी पहले, ठीक है, क्लास में की थी गड़बड़, मुझे याद है, लेकिन अब नहीं कर रहे हो, वो इंपॉर्टेंट है। अभी क्लबिंग के ऊपर कुछ क्वेश्चन है यहाँ पर। If converted property is subsequently partitioned among members of the family, बहुत भयंकर सेंटेंस है यहाँ। अब ये बहुत भयंकर सेंटेंस है यहाँ। If converted property is subsequently partitioned among members of the family, the income derived from such property as is received by the spouse of the transferor will be taxable. अरे बाप रे, क्या सेंटेंस है ये, कुछ समझ आया क्या?
Sir converted property मतलब?
मैं समझा रहा हूं, मैं वही तो मैं बोल रहा हूं, कुछ समझ आया नहीं तो मैं बोल रहा हूं, ठीक है। इसका मतलब क्या है, एक प्रॉपर्टी मेरी थी, किसकी थी? मेरी, वो मैंने एचयूएफ को दे दिया। किसको दे दिया? एचयूएफ को दे दिया। अब एचयूएफ का पार्टीशन हो गया, क्या हो गया?
Party.
पार्टीशन में एचयूएफ बांटेगा ना असेट सबको,
Yes sir.
तो मैंने जो एचयूएफ को दिया था ना प्रॉपर्टी, वो उसने मेरी बीवी को दे दिया। किसको दे दिया?
Five four.
मेरी वाइफ को, ठीक है। तो अब इसकी इनकम का क्या होगा? इसकी इनकम हस्बैंड के हाथ में टैक्सेबल होगी, चेक करो, इज इट क्लियर? इसकी इनकम किसके हाथ में क्लब हो जाएगी? इफ कन्वर्टेड प्रॉपर्टी, कन्वर्टेड मतलब आपने अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी एचयूएफ में कन्वर्ट कर दी। पर्सनल प्रॉपर्टी किसमें कन्वर्ट कर दी? एचयूएफ में। Is subsequently partition among members, income derived from such converted property, wife अगर उस पर इनकम कमाएगी तो वो किसके हाथ में टैक्सेबल होगा? Is it clear all of you? Please tell me.
Yes sir.
ठीक है, अब ये वाला क्वेश्चन बहुत आसान है, सबको आना चाहिए। Mister R owns 500 15% debentures of Reliance Industry Limited of 500 each. उसका एनुअल इंटरेस्ट है 37,500।
अब वो क्या कर रहा है, आर क्या कर रहा है, मतलब मिस्टर राम क्या कर रहे हैं, he transfers interest income to his friend without transferring the ownership of the debenture. कर सकता है कैसे?
No sir.
क्या बिना डिबेंचर ट्रांसफर करे मैं ये बोल सकता हूँ मेरा इंटरेस्ट तेरा जा, बोल सकता हूँ?
No sir.
No no sir.
नहीं अलाउड है। ये पढ़ा था ना अपन ने, transfer of income without transferring of asset, right?
Yes sir.
Not allowed, no, it would be included in the hands of what? बोलो राम ओनली, ठीक है।
Ram.
अब ये वाला एक अच्छा पॉइंट है, लेकिन क्लास में किया है अपन ने, ऐसा कोई भी हार्डली कुछ होगा, कोई कॉन्सेप्ट अपन ने कवर नहीं किया है इतनी पतली किताब के अंदर 200 पेज की, ठीक है। और इंस्टीट्यूट का मटेरियल देखो आप, देखा है इंस्टीट्यूट का मटेरियल
Yes sir.
देखा है कि नहीं, कितना बड़ा है,
यहाँ पर देखिए।
Yes
हिम्मत है देखने की वो, हाँ,
sir, बस ऊपर ऊपर से देखा है, अंदर से नहीं देखा।
लेकिन अपना कवरेज तो पूरा है ना,
Yes sir.
Yes sir.
सब कवर किया है कंसाइज और प्रिसाइज तरीके से, लॉजिकली। एक आधा क्वेश्चन शायद आप नहीं कर पाओगे एग्जाम में, शायद कभी वर्स्ट केस सिनेरियो में, बाकी ऐसा हो ही नहीं सकता है एक भी एमसीक्यू या एक भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन आप सॉल्व नहीं कर पाओ। मिसेस शिवानी है, वाइफ है अनुराग जी की, is a partner in a firm, ठीक है। Her contribution, capital contribution is 5 lakh rupees in the firm, which includes 3 lakh, 3.5 lakh contributed out of gift from Anurag, ठीक है। आरुष हटा दे वीडियो तेरा, लगाना है तो ऐसा हीरो जैसा वीडियो मत लगा सामने।
सर वीडियो में मैंने हैंड रेज किया सर, मैंने अभी ज्वाइन किया तो
अच्छा हटा दे वीडियो, हटा दे, क्योंकि मेरे को मेरी स्क्रीन देखनी है बेटा, इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है।
सर वीडियो नहीं प्रोफाइल पिक्चर है।
हटाना तेरा प्रोफाइल पिक्चर, फिर सामने क्यों आ रहा है तू? वीडियो को तू वो कर, स्टॉप वीडियो पे क्लिक कर तो हट जाएगी। यस हट गई, देख प्रोफाइल पिक्चर। हाँ तो क्या बोल रहा था मैं, शिवानी जी है अनुराग जी की बीवी, उनका कंट्रीब्यूशन 5 लाख रुपया है फर्म में, जिसमें से 3.5 लाख रुपया पति जी से लिया था। यस,
Yes sir.
अब फर्म ने इंटरेस्ट पे किया कैपिटल पे 50,000, शेयर ऑफ प्रॉफिट पे किया 60,000। The entire interest has been allowed as deduction in the hands of the firm. Which of the following statement is correct? याद करो, अगर हस्बैंड वाइफ को पैसा देता है और वाइफ फर्म में इंक्लूड करती है तो उसकी इंटरेस्ट और रेम्यूनरेशन हस्बैंड के हाथ में क्लब होएगा, याद है कि नहीं?
याद है सर।
तो मेरे को बताओ फर्म के पास कितना पैसा है कैपिटल में?
Five five.
5 लाख में से क्या मैं बोल सकता हूं 75% हस्बैंड नहीं दिया है?
Yes sir.
5 लाख में से 3.5 लाख हस्बैंड का पैसा है ना बेटा,
Yes sir.
तो 75% हस्बैंड का ही है, तो प्रोपोर्शनेट हस्बैंड के हाथ में टैक्सेबल 50,000 का प्रोपोर्शनेट कितना होता है? 35,000। Is it clear? और share of profit, share of profit तो सबके हाथ में एग्जेम्प्ट है, वो छोड़ दो। क्लियर? तो चेक करो, शेयर ऑफ प्रॉफिट एग्जेम्प्ट है, वो तो एग्जेम्प्ट होता है, वो छोड़ दो। इंटरेस्ट 35,000 रुपया हस्बैंड के हाथ में, 15,000 रुपया वाइफ के हाथ में। Clear to all of you?
sir.
Yes sir.
चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। क्वेश्चन नंबर 31, ये भी क्लबिंग पर है। Mister Arvind gifted a house property to his wife Mrs Meena and a flat to his daughter in law Mrs Sita. Both the properties were let out. तो क्या होगा बोलो, ध्यान से सुनना, बहुत ही बारीक पॉइंट है ये। जो बीवी को असेट दिया ना, किसको?
Five.
बीवी को, वो डीम्ड ओनर माना जाएगा under section 27 of house property, याद करो। और जो डॉटर इन लॉ को दिया उस पर क्लबिंग ऑफ इनकम के प्रोविजंस लगेंगे, याद आ रहा है आपको? Daughter in law, daughter in law house property में नहीं है, डीम्ड ओनर में, डीम्ड ओनर में सिर्फ बीवी है और माइनर बच्ची है, याद आता है?
Yes sir.
तो daughter in law clubbing provision में चला है, इफेक्ट फर्क नहीं पड़ता, दोनों में सेम ही होगा। सिर्फ क्लबिंग में एक एडवांटेज मिल जाता है, बताओ क्या एडवांटेज है जो आपको हाउस प्रॉपर्टी में नहीं मिलेगा, बताओ।
सर दो लाख रुपए तक का
नहीं, 2 लाख नहीं, 1500 रुपए का एग्जेम्पशन जो मिलता है बच्चे के लिए, माइनर रहेगा तो, अदरवाइज नहीं, याद है,
यस सर
माइनर डॉटर के लिए, बाकी तो सब सेम ही है, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन भी बड़ा बढ़िया है, ठीक है, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, तैयार रहो इसके लिए। Pankaj gifted an amount of 3 lakh to his wife. Pankaj ने कितना गिफ्ट किया अपनी बीवी को? 3 लाख रुपए, ठीक है। Pinky and rupees 2 lakh to his daughter Rinki, aged 20 years, on 1st April 2019. Both Pinky and Rinki invested the amount on the same date in Government of India 11% taxable bonds. The interest accrues yearly and is reinvested in the same bond. Determine what will be the amount of taxable income in the hands of Pinky for AY 23-24. Pinky कौन है? पिंकी है बीवी। तो रिंकी को छोड़ो, रिंकी पे बात नहीं करना है मुझे, मुझे सिर्फ पिंकी पे बात करना है, ठीक है। शुरू करूं?
Yes.
आराम से देखना, डेंजरस क्वेश्चन है। मैं हस्बैंड हूं, मेरी बीवी पिंकी है, ठीक है। मैंने उसको क्या दिया? अरे बोलो ना भाई, 3 लाख रुपया दिया, ठीक है।
तीन लाख का
उसने 3 लाख रुपया इन्वेस्ट कर दी, कहां इन्वेस्ट कर दी?
eleven percent tax
11% इंटरेस्ट कितना आएगा 3 लाख का?
thirty three thousand.
33,000, ठीक है। तो पहले साल में 33,000 रुपीज इंटरेस्ट आया होगा।
Yes sir.
हाँ, कब मिला होगा ये interest?
Thirty first March twenty twenty.
Last day पर, लास्ट डे पर, राइट।
Yes
तो पहले साल में आपने इंटरेस्ट इन्वेस्ट किया होगा तो पहले साल में इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट नहीं मिला होगा, करेक्ट।
sir.
वो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, वो जो इंटरेस्ट आता था वो भी वो लोग री इन्वेस्ट कर देते थे सेम बॉन्ड के अंदर, दिख रहा है आपको?
Yes sir.
तो पहले साल तो उस 33,000 रुपए पे इंटरेस्ट नहीं मिला होगा ना, क्योंकि पहले साल में 33,000 ही लास्ट डे पर कमाया हो।
Yes sir.
Right और not?
Yes sir.
Yes.
हाँ, तो वो नहीं आएगा, ठीक है, पहले साल कुछ नहीं आएगा। दूसरे साल वापस तैंतीस हजार कमाया,
Yes sir.
मुझे बताओ दूसरे साल पहले साल वाले तैंतीस हजार पे ग्यारह परसेंट मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
Yes sir.
मिलेगा, क्योंकि अभी दूसरे साल के एंड में, दूसरे साल के एंड में मुझे पहले साल के इंटरेस्ट का भी इंटरेस्ट मिलेगा ना।
Yes sir.
Are you clear?
Yes.
Yes sir.
हाँ, तीसरे साल में क्या होगा? तैंतीस हजार कमाया, अरे तैंतीस हजार तो हर साल कमाऊँगा ना ओरिजिनल तीन लाख रुपए पर। पिंकी जी तैंतीस हजार तो कमाएगी कि नहीं कमाएगी हर साल?
Yes sir.
Yes sir.
अब अगले साल पिंकी जी ने और तैंतीस हजार इन्वेस्ट कर दिया, तो मुझे बताओ अब पिंकी जी को ग्यारह परसेंट कितने पे मिलेगा?
Sixty six thousand.
Sixty six thousand में। इस वाले पे अभी नहीं मिलेगा, इस वाले पे अगले साल मिलेगा। क्लियर? हाँ, अब उसके अगले साल मतलब अभी करंट ईयर, अपना करंट ईयर, करंट ईयर है ना ये, अरे बाईस तेईस करंट ईयर है ना हमारा, वापस तैंतीस हजार कमाएगी पिंकी। क्लियर?
Yes sir.
अब इस साल वापस से आपको कितने पे मिलेगा? ग्यारह percent, Ninety nine thousand पे, ठीक है।
Ninety nine. Yes sir.
Yes sir.
अब ये जो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट कमा रहे हो ना, इन्वेस्टमेंट करके पैसा कमाया फिर उसको इन्वेस्ट किया, वो क्लब नहीं होता, याद करो।
Yes sir.
Yes sir.
याद आता है
Yes sir.
बेटा? ये क्लबिंग हो जाएगा क्योंकि ये हस्बैंड के दिए हुए पैसे की इनकम है, करेक्ट?
Yes sir.
लेकिन ये वाइफ की मेहनत की कमाई हुई इनकम है, ये क्लब नहीं होता है। तो ये वाला इनकम पिंकी के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा करंट ईयर में। चेक करो, is everyone clear with this?
Sir clear.
Sure?
Yes sir.
Provision है, अक्रीशन पे जो इनकम आती है वो टैक्स नहीं होती है, क्लब नहीं होती है वो, राइट और not?
Yeah sir.
Clubbing provision किस पर अट्रैक्ट होता है? मैंने आपको एक लाख रुपया, मैंने अपनी बीवी को दो लाख रुपया दिया, उस पर जो इंटरेस्ट कमाएगी वो मेरे हाथ में क्लब, लेकिन उस इंटरेस्ट को वापस से री इन्वेस्ट करके इंटरेस्ट कमाएगी वो मेरे हाथ में क्लब नहीं होता है। क्लियर है? यही बोलना चाह रहा है प्रोविजन। अभी अगला क्वेश्चन बहुत सिंपल है। मैंने रिटर्न लेट भरा, लेट रिटर्न भरूँगा तो बताओ कौन कौन सा लॉस गवर्नमेंट आपको फिर भी अलाउ करेगी कैरी फॉरवर्ड करने के लिए। उसके लिए रिटर्न ऑफ इनकम का चैप्टर देखना चाहिए, ठीक है। लेट रिटर्न भर के कौन कौन सा लॉस गवर्नमेंट मुझे अलाउ करती है कैरी फॉरवर्ड करने के लिए, बताइए। पीजीबीपी कैपिटल गेन्स मना कर देती है, करेक्ट। हाउस प्रॉपर्टी और अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन फिर भी अलाउ होता है, याद है?
Okay. Yes.
Yes.
अरे बेटा हाउस प्रॉपर्टी लॉस और अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन अलाउड है ना लेट रिटर्न भर के भी,
Yes sir.
Okay. ये क्वेश्चन है, इसी के ऊपर ये क्वेश्चन है, ठीक है। अगला question, brought forward losses of house property of three lakh ten thousand of AY twenty two twenty three, पिछले साल का लॉस है, is allowed to be set off against income from house property of AY twenty three twenty four of five lakh to the extent of what? पूरा, क्या दिक्कत है, पूरा सेट ऑफ कर सकते हो ना।
Yes sir.
एक रिस्ट्रिक्शन है हाउस प्रॉपर्टी लॉस में, याद है? अगर हाउस प्रॉपर्टी लॉस किसी और हेड ऑफ इनकम से सेट ऑफ करोगे तो 2 लाख तक अलाउड है, याद है?
Yes sir.
बाकी अगले साल कैरी फॉरवर्ड करने में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, पूरा कैरी फॉरवर्ड करो, पूरा सेट ऑफ करो। क्लियर बेटा?
Yes sir.
Sir.
अब ये सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड के अपन ने बहुत सारे क्वेश्चन क्लास में किए, वैसा ही एक क्वेश्चन है, देख लेते चलो, करो,
Yes sir.
चलो देख लेते इसमें क्या पूछा है। मिस्टर कुमार है, इनकम फ्रॉम सैलरी है 5,20,000, ठीक है। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का लॉस है 95,000, let out of property में लॉस है 2,25,000, 35 एडी का लॉस है 2,80,000, मेडिकल बिजनेस का लॉस है 1,20,000, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का लॉस है 1,60,000, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में 1,60,000 पॉजिटिव है, सॉरी, और इनकम फ्रॉम अदर सोर्स भी पॉजिटिव है, ठीक है। तो चलो देखते हैं इसमें आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इसको हटा दूं क्या? 35 एडी का कुछ नहीं हो पाएगा, करेक्ट?
Yes sir.
Yes sir, carry forward.
Yes.
वो सिर्फ 35 एडी के बिजनेस से ही सेट ऑफ होता है, अग्री करते हो?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
आप मुझे बताओ ये 95,000 का लॉस इससे सेट ऑफ कर दूं
Yes sir.
और इसका भी मैं और एक लाख पांच सेट ऑफ कर दूं,
Yes sir.
क्योंकि 2 लाख तक ही अलाउड है ना,
Yes sir.
Sir.
तो ये एक लाख पांच और सेट ऑफ कर देता हूं, इसको ठिकाने लगा दिया मैंने। Is everyone clear with the first 4 points?
Yes sir.
Yes sir.
देखो हाउस प्रॉपर्टी का टोटल लॉस मेरा कितना है, 95 प्लस दो लाख पच्चीस, लेकिन मैं 2 लाख रुपए से ज्यादा सेट ऑफ दूसरे हेड से नहीं कर सकता हूं। क्लियर? अब ये लॉस क्या business loss, capital gain loss, capital gain income से सेट ऑफ हो सकता है?
Yes sir.
हो सकता है। उल्टा पॉसिबल नहीं है, उल्टा पॉसिबल नहीं है। क्या कैपिटल लॉस बिजनेस की बिजनेस इनकम से सेट ऑफ हो सकता है?
No sir.
वो नॉट अलाउड। लेकिन ये सेट ऑफ कर लो, सेट ऑफ करने के बाद कितना आ जाएगा बोलिए?
Forty thousand बचे।
40,000 बच जाएगा, ठीक है, क्लियर।
यस।
और अदर सोर्स को फिर वैसे, और इनकम फ्रॉम अदर सोर्स को वैसे का वैसे ही रखना पड़ेगा। अब टोटल देखो कितना आता है, तीन लाख बीस प्लस चालीस, करेक्ट?
यस।
Yes sir.
चार चालीस।
नहीं, चार चालीस कैसे हो, तीन लाख बीस प्लस चालीस, तीन साठ ना?
Yes sir.
हाँ टोटल बोल रहे हो आप, टोटल बोल रहे हो, हाँ, प्लस अस्सी हजार I F O S, तो आपका चार चालीस आ गया।
Yes sir.
Is it clear?
Yes sir.
तो ऐसे तो बहुत सारे क्वेश्चन अपन ने क्लास में किए भी है, ठीक है, तो ये कुछ खास नहीं है इतना। हाँ, अब यहां देखते चलो क्या है। During the assessment year 23-24, Mister Kabir has loss of 6 lakhs under the head house property. ठीक है,
Yes sir.
ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हाउस प्रॉपर्टी का लॉस कितना है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, 6 लाख। और, अ, बिजनेस इनकम का कितना लॉस है, 5 लाख।
Five lakh.
Five lakh.
और इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स कितनी है, 3 लाख।
Three lakh.
तो इसके पास तीन चीज है, दो लॉस है, एक गेन है, correct.
Yes sir.
Now he filed his return of income for AY 23-24 on 31 December. Late हो गया, क्या हो गया, लेट।
हो गया
मुझे बताओ लेट रिटर्न भरने पे सेट ऑफ हो सकता है क्या? करंट ईयर में सेट ऑफ वाला हो सकता है क्या? क्या मैं लेट रिटर्न भर के लॉस पीजीबीपी और सीजी का लॉस सेट ऑफ कर सकता हूं क्या, ये बताइए ना।
सर
मेरा सिंपल क्वेश्चन है, क्या मैं अगर रिटर्न करंट ईयर में लेट भरता हूं तो करंट ईयर का लॉस सेट ऑफ कर सकता हूं क्या? ये सवाल है। कर सकता हूं। कैरी फॉरवर्ड करने पे रिस्ट्रिक्शन है, याद करो, याद आता है? अरे जवाब दे दो कुछ भाई। कैरी फॉरवर्ड करने, करंट ईयर में मुझे बिजनेस लॉस हुआ, क्या हुआ? छोड़ दो इस क्वेश्चन को। करंट ईयर में मुझे क्या हुआ?
Business loss.
Business loss हुआ, मैंने लेट रिटर्न भरा, मुझे मेरी करंट ईयर में दूसरी बिजनेस इनकम है, सेट ऑफ कर सकता हूं?
Yes sir.
कर सकता हूं। कैरी फॉरवर्ड करने पे गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन डाला है। अब सुनो, क्वेश्चन बहुत इंटेलिजेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोलता है कि इसकी टोटल इनकम निकालो। कैसे? ऐसे ही टोटल करके मत निकालो, ऐसे टोटल मत मारो कैलकुलेटर पे, मोस्ट बेनिफिशियल हो उसके लिए ऐसा निकालो, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा इंटेलिजेंटली सोचना पड़ेगा, ठीक है, दिमाग लगाना पड़ेगा। इसके पास एचपी लॉस है, कौन सा लॉस है? एचपी लॉस कितने का है? 6 लाख। और इसके पास पीजीबीपी लॉस है, कितने का है?
Five lakh.
और इसके पास सीजी की इनकम है, कितनी है?
Three lakh.
3 lakh. देखो सेट ऑफ करने के लिए तो मैं ये भी कर सकता हूं, ये भी कर सकता हूं, दोनों कर सकता हूं, कोई रोक टोक है क्या?
नहीं। No sir.
बताइए। एचपी लॉस भी कर सकता हूं, 2 लाख तक तो कर ही सकता हूं ना।
Yes.
अरे बोल दो ना यार, कर सकता हूं, लेकिन इंटेलिजेंटली करना है अपने को। अगर मैं एचपी लॉस कर दूंगा और पीजीबीपी छोड़ दूंगा तो पीजीबीपी तो वैसे भी लैप्स होने वाला है क्योंकि रिटर्न लेट भरा। अरे are you able to understand और not?
Yes sir, हो रहा है।
तो इससे बेहतर क्या है कि पहले ये सेट ऑफ कर लो,
और उसको कैरी forward.
ये सेट ऑफ करके 2 लाख बच जाएगा, उसको लैप्स होने दो,
Yes sir.
और ये तो पूरा कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा ना लेट भर के भी। अरे are you able to understand और not?
Sir understood.
देखो सेट ऑफ करने के लिए तो आप एचपी भी कर सकते हो, करने के लिए बोलो ना, कर सकते हो कि नहीं?
Yes sir.
लेकिन मत करो, प्रैक्टिकल लाइफ में भी ऐसी करोगे ना बेटा, फायदा दिखाओगे एसएससी का कि जल्दी जो होएगा वो करोगे, बताओ फायदा वाला करोगे ना बेटा।
फायदा वाला।
गिवन अ चॉइस पहले क्या सेट ऑफ करना चाहिए भाई? जो लैब जो कैरी फॉरवर्ड करना अलाउड नहीं है वो सेट ऑफ कर लो पहले, करेक्ट? अरे is everyone clear?
Yes.
Therefore आपका लॉस टोटल इनकम नील हो जाएगी क्योंकि सीजी पूरी सेट ऑफ हो जाएगी 3 लाख रुपए की, और एचपी लॉस पूरा आराम से आप 6 लाख रुपए कैरी फॉरवर्ड करो। Is it clear to all of you? Please tell me.
Yes sir.
ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Ten double A, ten double A याद है, बहुत ही सिंपल था प्रोविजन एसईजेड के ऊपर। असेसी के 2 यूनिट्स है, एक एसईजेड में है और एक डोमेस्टिक टैरिफ में है। एग्जेम्पशन किसके लिए मिलेगा? एसईजेड। बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है। एसईजेड का प्रॉफिट ढूंढो 80 लाख, ठीक है, multiply by export turnover divide by total turnover, clear?
Yes sir.
तो अब हम लोग ढूंढ लेते हैं सब। Total turnover of X Y Z and unit D T eight is 8 crore 50 lakhs and 3 crore 25 lakhs, ठीक है। अब मुझे बताना, आराम से सोचना, ये 8.5 करोड़ क्या है?
टोटल टर्नओवर
पूरी कंपनी का टर्नओवर है, पूरी कंपनी का, और तीन करोड़ पच्चीस लाख,
जीटीए का।
तो एसईजेड का कितना हुआ फिर? पांच करोड़ पच्चीस लाख हुआ कि नहीं?
Yes.
Are you clear?
Yes.
इन्होंने डायरेक्ट नहीं दिया है, उन्होंने बोला माइनस करके पता लगा। Is it clear?
Yes sir.
Yes.
अच्छा, प्रॉफिट तो इन्होंने डायरेक्टली दिया है एसईजेड का अस्सी लाख, तो वो मैं लिख दिया। क्लियर?
Yes.
Export sale भी इन्होंने डायरेक्टली दिया ढाई करोड़, मैंने लिख दिया। क्लियर?
Yes sir.
अब दो हज़ार चौदह में यूनिट बनी है, चौदह में बनी है मतलब पांच साल से ज्यादा हो गया ना, तो पांच साल के बाद फिफ्टी परसेंट मिलेगा। Clear? I hope it is clear. Next वाला, Mister Shiva made a donation of fifty thousand to PM Care Fund. PM Care Fund में हंड्रेड परसेंट विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, याद है?
Yes sir.
Third one, <laughs> कौन चिल्ला रहे ऐसे अतरंगी तरीके से? <laughs> और राजीव गांधी फाउंडेशन को मिला दो, सबसे पहले में आता है
Percent.
Fifty percent.
Fifty percent. अभी पता है तुमने मोदी जी ने क्या कर दिया फाइनेंस एक्ट ट्वेंटी थ्री में?
ये सब बता
हाँ।
सारी गांधी परिवार को निकाल दिया तीनों को। <laughs> फाइनेंस एक्ट ट्वेंटी थ्री में आपके एग्जाम के लिए एप्लीकेबल नहीं है, अगले, अगले अटेम्प्ट के लिए।
है?
<laughs> वो राजीव गांधी और, अ, इंदिरा गांधी और कौन था?
जवाहरलाल नेहरू।
नेहरू नहीं था शायद, नेहरू था क्या? हाँ नेहरू था शायद,
नेहरू ही है ना।
तीनों को डिलीट मार दिया, ठीक है। <laughs> नेहरू, नेहरू था शायद, हाँ नेहरू था। तो नेहरू था नहीं बोलना चाहिए, थोड़ी रिस्पेक्ट रखना चाहिए हमें, नेहरू जी थे हमारे बड़े हैं जो भी है।
मतलब
तो ये तीनों गांधी परिवार का सफाया, सफाया हो गया मई ट्वेंटी फोर से, ठीक है, कंट्रोल डिलीट, यस। <laughs>
सर वैसे भी अब तो जो टैक्स जाएगा वो जाएगा वन वन फाइव बी में ही कट रहा है।
नहीं वो एक अलग चीज है, वो एक अलग चीज है, ऐसा नहीं है वन वन फाइव बीएससी सबके लिए थोड़ी है, कंपनी के लिए थोड़ी है, है ना बेटा।
हाँ सर सैलरी वालों के लिए तो वो
और वैसे भी कौन सा ये सब में डोनेशन सैलरी वाले देते हैं तुमको लगता है?
नो सर।
हाँ, सब कंपनी वंपनी वाले ही देते होंगे ना। तो टोटल कितना हो गया बेटा पीएम केयर फंड का पचास हजार और इसका कितना बीस हजार, बीस हजार का दस परसेंट, पचास परसेंट सॉरी, ठीक है। फिर इसने कैश डोनेशन दिया पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट, कैश तो नहीं मिलेगा, माफ करो, ठीक है, दो हजार रुपए के ऊपर कैश अलाउड नहीं है, क्लियर?
Yes sir.
सबको याद है कि नहीं वो?
Yes.
ठीक है। एटी जी के अंदर मैक्सिमम दो हजार तक कैश दे सकते हो, उससे ज्यादा अलाउड नहीं है। अब ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, देखो मैंने पूरा मेहनत करके यहाँ पर तुम्हारे लिए कंप्यूटेशन करके रखा हूं, पढ़ता हूं मैं। Mister Arpit, an employee of MNO limited, has contributed one lakh sixty one thousand two eighty to NPS. ये किसका कंट्रीब्यूशन है? एम्प्लॉई का, correct?
Yes sir.
And similar amount is contributed by his employer. तो यहां पर एटी सीसीडी एप्लीकेबल होगा, याद आता है?
His basic salary is 80,000, dearness allowance is 40% of basic, which forms part of retirement benefit. मतलब DA in terms.
Yes sir.
Now he also paid 55,000 towards LIC premium for himself and his wife and medical insurance premium of 35,000 by cross check for his mother being a senior citizen during the previous year 22-23. How much deduction is allowed under chapter 6A? सुनो अभी आराम से, सबसे पहले 80 सीसीडी निकालते हैं। क्या निकालते हैं? सीसीडी। 80 सीसीडी में एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन कितना अलाउड है, याद है आपको?
Yes sir.
10% ऑफ सैलरी तक अलाउड है।
Ten percent
अब सैलरी ढूंढते हैं, उसकी सैलरी कितनी है? बेसिक सैलरी 80,000, ठीक है, 80,000 बेसिक सैलरी है और डीए कितना है? 40%। तो डीए कितना हो गया बोलो?
Thirty two thousand.
32,000।
Thirty two thousand.
तो 80,000 बेसिक सैलरी है और 32,000 डीए है, 1,12,000 इंटू ट्वेल्व, इंटू ट्वेल्व आता है thirteen lakh forty four. Is it clear?
Thirteen lakh four thousand.
Yes sir.
अब उसका 10% उसको मिलेगा one lakh thirty four thousand four hundred eighty CCD subsection 1 में। क्लियर?
One में।
Yes.
1 में मिलेगा। उसने कंट्रीब्यूट कितना किया है?
One sixty one two eight.
161 280 कंट्रीब्यूट किया है, ठीक है। तो चलो जाने दो, कंट्रीब्यूट ज्यादा ही किया है। अब मुझे बताओ 80 सीसीडी सबसेक्शन 2 में भी उतना मिलेगा एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन?
Employer contribution yes.
Yes sir.
हाँ, और अगर ये सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय होता तो
Fourteen percent.
14%। क्या बात है यार, दिल खुश कर दिया तुम लोगों ने यार, आंसर देकर दिल खुश कर दिया। फाइनल वाले भी साले याद नहीं रखते इतना, ठीक है, जितना तुम याद रख रहे हो। उनको पूछूँगा ना कुछ नहीं आएगा अभी। सॉरी टू से अगर कोई फाइनल वाला मेरा लेक्चर सुन रहा है यूट्यूब पे बाद में, सीखो कुछ इनसे। अब मुझे बताओ, याद करो 80 सीसीडी और 80, सुनो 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 सुनो, अभी असली कहानी अभी आएगी। याद करो 80 सीसीडी सबसेक्शन 1 मतलब किसका contribution?
Employee contribution.
Employee.
Employee plus 80 C, 80 C मिलाकर 1.5 लाख मिलता है, याद आता है कि नहीं?
One. Yes sir.
उसमें 80 सीसीडी सबसेक्शन 2 नहीं आता है, सबसेक्शन 2 अनलिमिटेड है, ठीक है। तो अब 80 सी के लिए कुछ है क्या यहाँ पर? ये है ना 55,000 रुपया, है क्या नहीं? बोलिए,
Yes sir.
बोलो ना बेटा।
L I C premium yes.
LIC premium है ना 55,000 रुपए, यस।
Yes sir.
तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, देखो थोड़ा सा स्मार्टली काम कर रहा हूँ ताकि मेरे को मैं एकदम ऑप्टिमाइज्ड बेनिफिट चाहिए, ऑप्टिमाइजेशन चाहिए बेनिफिट का। टोटल मैंने 1,61,250 कंट्रीब्यूट किया, 280, करेक्ट और नॉट?
Yes sir.
उसमें से मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे को नहीं चाहिए इतना, मेरे को 80 सीसीडी में, सीसीडी सबसेक्शन 1 में मेरे को सिर्फ 1,11,000 ही दे दो आप, ठीक है, उतना ही चाहिए, मेरे को नहीं चाहिए पूरा, ठीक है।
Okay.
बचा हुआ मैं यहाँ से यूज कर रहा हूँ, कर सकता हूँ ना?
Yes sir.
अरे मैं, मैं एलआईसी यूज करूँगा ना, मैं 80 सीसीडी सबसेक्शन 1 क्यों यूज करूँ?
Yes sir.
मैं एलआईसी यूज करूंगा। तो मुझे बताओ एलआईसी और एटीसीसीडी सबसेक्शन 1 मिलाकर 1.5 लाख हो गया, 1.5 lakh हो गया ना।
Yes sir.
सबसेक्शन 2 का 1,34,400 हो गया,
Yes sir.
और 1 बी में मैं 50,000 अलग से ले लूंगा ना यार। <laughs> अरे 1 बी में याद है, 1 बी में वो अलाउड है जो 1 में अलाउड नहीं है, एक्सेस 50,000 अलाउड है ना, तो मैं वो ले लूंगा 1 बी में, क्योंकि मैंने एटीसी में इन्वेस्ट किया है यार, मैं वो यूज करना चाहता हूं बराबर से, I would like to use that. तो ये एटीसी मैंने यूज कर लिया, ठीक है। और मैं बोल रहा हूं एटीसीसीडी सबसेक्शन 1 में मेरे को क्या करना है, 1,11,280 सबसेक्शन 1 में दो, बचा हुआ 50,000 मैं 1 बी में ले लूंगा। अरे are you clear?
Yes sir.
और यहां पर जो 38,000 रुपए आ रहे हैं, 38,000 रुपए इसमें से मैं ले लूंगा, इसमें से निकाल लूंगा 38,000 रुपए। यस और नो? 38 ही आ रहा है ना लगभग, 1,11,000 अगर यहां ले रहे हो तो 1.5 लाख में से 1,11,000 निकालोगे तो लगभग अड़तीस, 38,000 रुपए आपको कहां मिल जाएगा, एटीसी के अंदर। Are you clear?
Yes sir.
और एटीडी तो है मुझे, एटीडी भी मिलेगा 35,000 रुपया, क्योंकि मदर के लिए कर रहा हूं, सीनियर सिटीजन है तो 50,000 रुपए तक मिल सकता है। क्लियर?
Yes sir.
तो ये सब मिलाकर मेरा आंसर आएगा 369,400। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। देखो कभी कभार ये ऐसा सेम टू सेम क्वेश्चन है, लोग क्या करेंगे पता है, ये लोग आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन के अंदर घुसेड़ देंगे, सेम उठा के डाल देंगे किसी एडजस्टमेंट के तौर पे बड़े क्वेश्चन के। टोटल इनकम का क्वेश्चन तो आना ही है ना एग्जाम में, उसके अंदर ये सब डाल देंगे लोग। केयरफुल रहना, बहुत एडजस्टमेंट्स, बहुत बढ़िया एडजस्टमेंट है, इसलिए मैंने बोला इंस्टीट्यूट जैसे क्वेश्चन कोई नहीं बना सकता है। अब आते हैं आपके सेकंड फेवरेट टॉपिक टीडीएस पर। चलिए आ जाइए टीडीएस। आपने एक प्रॉपर्टी खरीदी, एक रेसिडेंट से प्रॉपर्टी खरीदी 85 लाख रुपीस की, टीडीएस काटोगे कि नहीं काटोगे? अरे भाई 50 लाख या उससे ज्यादा की प्रॉपर्टी खरीदते हो रेसिडेंट से तो 1% टीडीएस काटना होता है। 194 आईए में याद आता है कि नहीं याद आता है? तो इस पर आप 1% टीडीएस काटोगे, ठीक है।
Yes sir.
उसके बाद आपने क्या खरीदा? On the same day Mister Ram made two separate transaction thereby acquiring 50 lakh rupees का एक अर्बन प्लॉट खरीदा। टीडीएस कटेगा अर्बन प्लॉट 50 लाख रुपीस का, एग्जैक्ट 50 लाख कटेगा।
Yes sir.
50 लाख या उससे ज्यादा का अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदते हो रूरल एग्रीकल्चरल लैंड को छोड़ के, याद आता है, तो आपको 1% टीडीएस काटना है, इस पे भी काटना पड़ेगा, ठीक है।
Yes sir.
रूरल एग्रीकल्चरल लैंड पे नहीं आएगा। Are you clear?
Yes sir.
अच्छा नीचे एक लाइन दिया, इसका क्या इंपॉर्टेंस है बताओ, कुछ इंपॉर्टेंस है इसका?
Sir 110% वाला।
नहीं, 110% वाला नहीं है बेटा, वो तो कैपिटल गेन्स में आता है और आईएफओएस में आता है वो तो। अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू दिया होगा तो which ever is higher पे टीडीएस काटना है। याद करो आपके एग्जाम का ही अमेंडमेंट है ये फाइनेंस एक्ट 22, फाइनेंस एक्ट 22 का अमेंडमेंट है 194 आईए में। अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू दिया गया है तो which ever is higher amount पे टीडीएस कटेगा। अरे याद है?
नहीं याद है तो 194 आइए पढ़ो, ठीक है। चलो जल्दी जल्दी, ये सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर दो। आ, एक आदमी है, वो बैंक में जाता है और पैसा विड्रॉ करता है, ठीक है। अब अगर पिछले सालों का रिटर्न भरता है, वो ईमानदारी से भरता है, सब रिटर्न विटर्न सब भरा है उसने, तो मुझे बताओ उसने टोटल बैंक से एक करोड़ साठ लाख रुपया विड्रॉ किया, ठीक है। तो मुझे बताओ एक करोड़ से ज्यादा अगर बैंक से विड्रॉ करते हो तो टीडीएस काटता है कि नहीं बैंक आपका?
Yes sir.
कितने अमाउंट पे?
साठ लाख।
साठ लाख पे दो परसेंट, क्लियर?
Yes sir.
यस। तो साठ लाख पे दो परसेंट कितना आएगा? एक लाख बीस हजार रुपए, क्लियर?
Yes
Yes sir.
अब मुझे बताना एक चीज कि अगर ये पिछले सालों का तीन साल का रिटर्न नहीं भरता तो क्या करते फिर हम लोग? पिछले तीन साल का आईटीआर नहीं भरा तो क्या करते आप? तो लिमिट अलग है, बीस लाख से एक करोड़ तक दो परसेंट है, एक करोड़ के ऊपर पांच परसेंट है, याद आता है?
yes sir.
Yes sir.
अगर रिटर्न नहीं भरा है पिछले तीनों साल का तो, अदरवाइज नहीं। यहां पे तो भरा है उसने, क्वेश्चन में दिया है, देखो he files the return regularly, ठीक है। बोलो जल्दी।
Yes sir.
अब कुछ टैक्स के कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन आ गए भाई। मिस्टर राज एक नॉन रेसिडेंट है, 65 ईयर है, रेंटल इनकम कमा रहा है चालीस हजार रुपया पर मंथ, प्रॉपर्टी किधर है? दिल्ली में है, तो टैक्स लगेगा उसको?
Yes sir.
लगेगा, ठीक है। Is he liable to pay advance tax in India, ये पता लगाना है, ठीक है। एडवांस टैक्स भरने के लिए लायबल, किसके ऊपर एडवांस टैक्स लायबिलिटी आती है?
Sir resit.
दस हज़ार से ज़्यादा।
जिसका टैक्स लायबिलिटी दस हजार के ऊपर है, दस हजार या उससे ज्यादा, करेक्ट।
Yes sir.
अब इसका टैक्स निकालते हैं, रेंट कितना है इसका? चालीस हजार पर मंथ, उस हिसाब से चार लाख अस्सी हजार, करेक्ट।
Yes sir.
उसमें से thirty percent standard deduction, clear.
Yes sir.
तो तीन लाख छत्तीस हजार पे उसको टैक्स भरना पड़ेगा पांच परसेंट का, क्लियर?
Yes sir.
यस और नो?
Yes sir.
तो पांच परसेंट टैक्स कितना आ जाएगा? जो भी आएगा चार हजार चार सौ, वो दस हजार से कम है, clear?
Yes sir.
Therefore no advance tax. सुनो, उसको रिबेट नहीं दिया मैंने, रिबेट नॉन रेसिडेंट्स को नहीं मिलता है।
नहीं मिलता।
सब क्लैरिफिकेशन करके रखा हूं मैंने क्वेश्चंस के अंदर, ठीक है।
यस।
बढ़ो आगे बेटा।
Yes sir.
हाँ, अब अगला क्वेश्चन, मिस्टर झा एक एम्प्लॉय है, साठ साल उनकी एज है, on fifteenth of May 2022 he is resident in India for financial year 22-23 और उनकी इनकम फ्रॉम सैलरी पांच लाख है, ठीक है। During the year he earned 7 lakh from winning of lottery. What shall be his advance tax liability for AY 23-24? If all tax deductible at source has been duly deducted and remitted to the central government, assume that he does not opt for 115 BAC. Question पढ़ लो एक बार,
Sir नहीं आएगी।
क्वेश्चन पढ़ लो एक बार।
सुनो, कितना कमाया उसने? सैलरी,
पाँच लाख।
सैलरी पे तो पूरा टीडीएस कट गया होगा सेस के साथ।
Yes sir.
Yes.
Cess भी कटा होगा कि नहीं सैलरी पर?
Yes sir.
कटता है सेस पक्का,
Yes sir.
Confidence है,
Yes.
कटता है। लॉटरी पे कितना कटा होगा?
Thirty percent.
Cess कटा होगा?
Yes sir.
नहीं, लॉटरी पे सेस नहीं कटता है,
Yes sir.
सिर्फ टीडीएस का फ्लैट रेट कटता है।
हाँ sir.
Yes.
तो सेस उसको जेब से भरना पड़ेगा, बराबर है कि नहीं?
Yes sir.
उसकी टैक्स लायबिलिटी सेस की कितनी आएगी? दो लाख दस हजार रुपया टैक्स आने वाला है उसका लॉटरी पे, करेक्ट?
Yes.
उसका टीडीएस दो लाख दस हजार का कटा होगा हंड्रेड परसेंट डंके की चोट पे, लेकिन सेस नहीं कटा होगा, सेस उसको खुद से भरना होगा।
Yes sir.
सेस आठ हजार चार सौ आता है खाली, देयरफॉर उसको एडवांस टैक्स भरने की जरूरत नहीं है। देखो कितना माइन्यूट पॉइंट पूछा उन्होंने। अरे are you clear?
Yes sir.
Yes sir.
उसका टैक्स पेबल दस हजार रुपए से कम है, no advance tax. Are you clear?
Yes sir.
अभी एक फालतू सा क्वेश्चन है, देख लो जरा इसको। In which of the following transaction, अभी याद रहना चाहिए, आपने पढ़ के याद रखा है तो याद होगा, नहीं तो नहीं याद होगा। In which of the following transaction quoting of PAN is mandatory by the person entering into said transaction? कब कब पैन कोट करना मैंडेटरी है? क्या बैंक अकाउंट खोलने के लिए पैन कोट करना मैंडेटरी है? नहीं है, Mandatory नहीं है।
No sir.
जाके लिस्ट चेक करो, लिस्ट लास्ट चैप्टर में। क्रेडिट कार्ड खोल लेने के लिए जरूरी है, और एक लाख रुपया बैंक डिपॉजिट करने के लिए पचास हजार रुपए के ऊपर डिपॉजिट करोगे तो पैन मैंडेटरी है, याद आता है?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Mutual fund खरीदने के लिए चालीस हजार रुपए का म्यूचुअल फंड खरीदने के लिए पैन मैंडेटरी नहीं है, वो लिस्ट देखनी पड़ेगी आपको। सिर्फ दो ही केस में मैंडेटरी है यहाँ पर, point number two and four check कर लेना। ये लिस्ट आप जाके चेक कर लेना, पूरी लिस्ट है ना लंबी, सत्रह अठारह आइटम है, याद आता है कुछ?
Yes sir.
गाड़ी खरीदोगे तो पैन देना मैंडेटरी है, कार खरीदोगे तो
Sir जब टीडीएस की लायबिलिटी आएगी तब होगा।
नहीं, नहीं वो नहीं पूछ रहा हूं, किसी से कार खरीद रहे हो शोरूम में जाकर पैन देना जरूरी है?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ, टू व्हीलर खरीद रहे हो तो
नहीं।
No sir.
Two wheeler में नहीं है, याद करो एक्सक्लूडिंग टू व्हीलर लिखा है, याद आ रहा है कुछ?
लिखा है।
वो लंबी लिस्ट है एक, वो देख लेना बेटा एक बार, कभी कभार पूछ लेते हैं, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टिल ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अच्छा जल्दी बताओ, एक आदमी की इनकम दो लाख पैंतालीस हजार है, ठीक है, क्या वो रिटर्न भरेगा? ग्रॉस टोटल इनकम दो लाख पैंतालीस हजार है। अरे बताओ ना, दो लाख पैंतालीस हजार जो कमा रहा है वो रिटर्न भरेगा क्या?
No sir.
भरना।
नहीं भरेगा, नहीं भरेगा, ढाई लाख के ऊपर इनकम होनी चाहिए जीटीआई। अरे यस और नो यार, लेकिन वो वही बंदा एक लाख बीस हजार का बिजली का बिल भर रहा है, रिटर्न भरेगा?
Yes sir.
याद करो, जो भी बंदा एक लाख या उससे ज्यादा का बिजली का बिल भर, एक लाख से ज्यादा बिजली, एक लाख नहीं, एक लाख से ज्यादा बिजली का बिल भरता है या दो लाख रुपए से ज्यादा का फॉरेन ट्रेवल करता है या एक करोड़ रुपए से ज्यादा बैंक में डिपॉजिट करता है, याद आता है?
Yes sir.
Yes sir.
उन सबको आईटीआर भरना मैंडेटरी है। याद आता है कि नहीं याद आता है?
Yes sir.
मैंने एग्जांपल दिया था, इतने सारे लोग हैं, लाखों रुपए का बिजली का बिल भरते हैं और बोलते हैं हमारी इनकम नहीं है। यस,
Yes sir.
Clear sir.
क्लियर है बेटा?
Yes.
जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। मिस्टर दिनेश एक रेसिडेंट है, ग्रॉस टोटल इनकम दो लाख तीस हजार, ठीक है। अब उसकी इनकम में क्या क्या है देखो, इंटरेस्ट ऑन सेविंग अकाउंट है, क्या है? सेविंग अकाउंट, और रेंटल इनकम है ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, तो सेविंग अकाउंट से कुछ इंटरेस्ट आया और रेंट आया है। His expenditure of 2 lakh for his son for study tour to Europe, बताओ क्या वो रिटर्न भरेगा? देखो इनकम के हिसाब से तो नहीं भरने वाला वो, क्योंकि वो ढाई लाख से कम है। क्लियर? अब वो बाहर अपने बेटे को भेज रहा है फॉरेन टूर पे, दो लाख रुपए का एक्सपेंडिचर करके, रिटर्न भरेगा कि नहीं भरेगा?
घूमने जा रहे तो भाई।
देखो इंस्टीट्यूट तुमको लकीर का फकीर बना देगी, ठीक है। कैसे पता है? प्रोविजन क्या बोलता है पता है? दो लाख से ज्यादा होगा तब एप्लीकेबल है। कब एप्लीकेबल है?
Exceeding
<laughs> एक्सीडिंग टू लाख रुपीस। यहां पर कितना है?
दो लाख।
एग्जैक्ट टू लाख है। बताइए भरेगा कि नहीं भरेगा?
नहीं।
आईटीआर भरने के लिए ऑब्लिगेटेड नहीं है, दोनों कारण से ऑब्लिगेटेड नहीं है, इनकम भी कम है और उसका जो थ्रेशोल्ड है वो भी दो लाख क्रॉस नहीं हो रहा है। आर यू क्लियर? इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी एक लाख क्रॉस होना चाहिए, यहां पर कितना था इलेक्ट्रिसिटी? वन लाख ट्वेंटी था, इसलिए मैंने हां बोला। आर यू क्लियर?
Yes.
बोलो रे बाबा,
Yes sir. Yes sir.
बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। अच्छा चलो इसका आंसर तो चलो सब लोग अभी। Mister Ajay is recently qualified doctor. अभी डॉक्टर साहब एक रेप्यूटेड हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं एक जनवरी दो हज़ार तेईस से, और उन्होंने तीन लाख चालीस हजार रुपए की इनकम कमा ली। कितने महीनों में? अरे कितने महीनों में तीन लाख चालीस हजार कमा ली?
तीन महीने।
तीन महीने में।
Three months.
His employer advised him to claim rebate under 87A while filing return. He approached his father, a tax professional, to inquire regarding what is rebate under 87A and what would what would have his father told him. अब यहां पर देखो मल्टीपल पॉइंट्स है, बताओ इसके बाप ने इसको क्या क्या बोला होगा? सही बोलना बोलने का, बाप को गलत नहीं बोलने का, ठीक है? हाँ, अरे पप्पा को बोल, ये नहीं बोलने पप्पा गलत बोलते सब, ठीक है? सही बातें उठाओ इसमें से।
वैसे हाईलाइट करके रखा हूं मैंने, क्या उठाओगे आप सही वही तो प्रॉब्लम है ना, क्या करो मैं, सॉरी।
यस सर, वही।
पिताजी ने क्या बोला होगा, बेटा टेंशन मत ले, तू रेजिडेंट है, यस, तेरी इनकम 5 लाख क्रॉस,
राइट
तो तुझे 12,500 तक
जाएगा।
बेसिक टैक्स लायबिलिटी में से, यस,
यस
5,000 थोड़ी मिलता है, करेक्ट और नॉट?
साढ़े बारह हज़ार।
तीन लाख साढ़े पचास हजार के लिए थोड़ी रिबेट है,
सर
बोलो ना। और रिबेट टोटल इनकम में से थोड़ी मिलता है, रिबेट किसमें से मिलता है बताइए? अरे 12,500 किसमें से माइनस करते हो, इनकम में से माइनस करते हो कि टैक्स में से? टैक्स में से। तो ये पिताजी ने ये तीन बात नहीं बोलनी है, ये तीन बात बोल रहे हो तो पिताजी गलत है फिर, यस।
यस
तो पिताजी ने पॉइंट नंबर 1, 4, 5 और 6 बोलना है अगर पिताजी को टैक्स आता है तो, ठीक है, नहीं आता तो पिताजी कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। हाँ आगे बढ़ते हैं। मिस्टर ऋत्विक ने अपना पहला घर खरीदा जीवन का, कब खरीदा? 1 अप्रैल 2022, ठीक है, नहीं 1 अप्रैल 2022 को उसको घर मिला, ठीक है, लेकिन घर सैंक्शन 30 अप्रैल मार्च 2022 को हो गया था, लोन सैंक्शन हो गया था। अब मुझे बताओ, अगर कोई 1 अप्रैल 2019 से लेकर 31 मार्च 2000 के बीच में लोन सैंक्शन करवाता है, क्या करवाता है,
सैंक्शन
और उसके घर की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 45 लाख है, कितनी है?
फिफ्टी लाख से कम है।
तो याद है गवर्नमेंट ने आपको 15 ही 45 लाख तक है, तो गवर्नमेंट ने आपको 1.5 लाख रुपए का एक्स्ट्रा डिडक्शन दिया है एटीईए में,
Yes sir.
Yes sir.
तो इसको 2 लाख, ये फुलफिल कर रहा है कि नहीं कंडीशन
Yes
बताइए?
Yes sir.
sir.
कर रहा है। कब घर मिला वो मत चेक करो, लोन चेक कब सैंक्शन हुआ था वो चेक करना है। क्लियर?
Yes sir.
इसने टोटल 3.8 लाख का इंटरेस्ट भरा, भाई 3.8 लाख तो नहीं मिलेगा, 2 लाख रुपया हाउस प्रॉपर्टी में मिल जाएगा और 1.5 लाख रुपया चैप्टर 6 में। क्लियर?
Yes
अरे जल्दी बोलो भाई,
Sir
क्या क्या क्या?
thirty five twenty two तक ना?
22 तक ही थी, यस, 22 पे खत्म हो जाती है डेट, इसलिए देखो एकदम लकीर का फकीर, फिर से इन्होंने एकदम लास्ट डेट डाला एकदम, दिख रहा है?
ओके। Yes clear sir.
चलो अब ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और बहुत बड़ा भी है साला, दिमाग खराब होता है। पढ़ू क्या?
yes sir.
Mister Bandhu age 37 years, provide the following details, previous year 22 23। अब बंधु जी का क्या सीन है देखो जरा। टेक्सटाइल बिजनेस में इनकम है, स्पेकुलेटिव लॉस है, टेक्सटाइल बिजनेस का पिछले साल का लॉस है, business income spouse included in the income of mister Bandhu. चलो ठीक है, चैप्टर 6 में ये है, टीडीएस 1 लाख है, टीसीएस इतना है और एडवांस टैक्स इतना है। अपने को उनका टैक्स निकालना है एज पर रेगुलर प्रोविजन, ठीक है, इसके हिसाब से निकालना है टैक्स रेगुलर प्रोविजन के हिसाब से। अब चलो देखते हैं क्या क्या कर सकते हैं हम लोग। सबसे पहले तो ये टेक्सटाइल का लॉस सेट ऑफ करके 17 लाख लिख दो बेटा,
Yes sir.
बोलो ना,
Yes sir.
और ये चार लाख कैरी फॉरवर्ड होएगा, छोड़ो, ठीक है? स्पेकुलेटिव लॉस नॉन स्पेकुलेटिव से सेट ऑफ नहीं हो सकता है, यस और नो?
Yes sir.
अरे अच्छा, बीबी की इनकम क्लब कर दूं फटाक से,
Yes sir.
वो क्लब कर दिया, ठीक है? तो टोटल उन्नीस लाख रुपए आ गया मेरा, ठीक है? अब उन्नीस लाख में से तीन लाख रुपए का चैप्टर सिक्स से ले लिया, करेक्ट?
Yes sir.
और सोलह लाख रुपए मेरी टोटल इनकम आ गई, करेक्ट? अब मैं टैक्स निकालूंगा, सोलह लाख पे टैक्स निकालने का कितना आएगा? वही पहले ढाई लाख पे पांच परसेंट, फिर बीस परसेंट और फिर दस लाख के ऊपर तीस परसेंट, क्लियर?
तीस percent. Yes sir.
तो वो जो टैक्स निकालोगे वो टैक्स ये आएगा तीन लाख चार हजार। अब उसमें से तीनों का क्रेडिट ले लेने का, और क्या हो गया आंसर, बहुत इजी एक्चुअली। यस,
Yes sir.
Yes.
तो टैक्स पेबल आ जाएगा चौबीस हजार दो सौ। क्लियर है बेटा सबको?
Yes sir.
Yes sir.
आखिरी क्वेश्चन, ठीक है? आखिरी क्वेश्चन में देखता हूं मैं तुमको कितना याद है जीवन में। मिस्टर आशुतोष की एज सिक्सटी फाइव ईयर्स है, बढ़िया क्वेश्चन है, रेजिडेंट है, टोटल इनकम तीन करोड़ बीस लाख। अच्छा, अब तीन करोड़ बीस लाख में क्या है, उसका ब्रेकअप किया हूं मैंने। Fifty seven lakh long term capital gain से जो एक सौ बारह में चार्जेबल है, एक सौ बारह में कितना टैक्स लगता है?
Twenty percent.
Twenty percent tax लग जाएगा एक सौ बारह में, ठीक है?
Clear sir. Yes sir.
अब इसमें सिक्सटी फाइव लाख एक सौ बारह ए है, एक सौ बारह ए में कितना टैक्स लगता है?
दस percent.
दस परसेंट, लेकिन subject to one lakh exemption, correct?
Yes sir.
तो यहां पर आपका टैक्स कितना हो जाएगा? छह लाख चालीस हजार। अग्री करते हो?
Yes sir.
Yes sir.
Clear.
एक लाख का एग्जेम्पशन मिलेगा ना, सिक्सटी फोर लाख पे टेन परसेंट, क्लियर? और अब अदर इनकम पे आप क्या मारोगे? स्लैब रेट। तो वन करोड़ एटी एट लाख पे कितना मारोगे? Thirty percent, clear?
Yes sir. Clear.
Yes sir.
अरे बराबर ना, वन करोड़ एटी एट लाख आता है ना। और दस लाख पे कितना मारोगे?
Sir.
एक लाख बारह हजार पाँच
एक लाख बारह हजार पांच सौ मारोगे, वहीं तो गड़बड़ हो जाएगी, पिताजी है ये।
सौ।
सर एक लाख।
एक लाख दस हजार आएगा, क्योंकि अब आपको तीन लाख से पांच लाख काउंट करना है ना बेटा,
Yes sir.
ठीक है? क्लियर? या गड़बड़ नहीं करना, बहुत छोटी छोटी चीज होती है, प्रेजेंस ऑफ माइंड रखना चाहिए, प्लीज डोंट वरी। एक आध चीज गलत हो जाती है तो कोई टेंशन नहीं है, मार्क्स स्टेप वाइज मिलता है एग्जाम में, ऐसा नहीं है। टैक्स रेट में गलती कर रहे हो तो आप तो सबसे आखिर में गलती कर रहे हो ना, कंप्यूट तो ठीक से किया होगा आपने, उसमें भी अगर एक आध गलती होती है मार्क्स कटता है, ठीक है, एक दो मार्क कटेगा, उस प्रोपोर्शनेटली कटेगा, प्रोपोर्शनेटली मिलेगा, ऐसा सोचने का नहीं कि एक गलती किया तो जीरो मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है, ऐसा कोई भी पास नहीं होएगा फिर।
Yes sir.
अब ये five lakh seventy, fifty seven lakh fifty thousand आ गया, ठीक है, टोटल टैक्स है, क्लियर?
Yes sir.
अब इसका सरचार्ज कितना आएगा? इसका सरचार्ज आएगा पंद्रह परसेंट। कितना? पंद्रह परसेंट। सरचार्ज का एक टेबल बताया था, याद है? सबसे आखिर में आता है ये, सबसे आखिर में जो आता है ना सरचार्ज के टेबल में, वो कैसे ये जाकर चेक करना, कभी मौका मिले तो।
Yes sir.
मौका, मौका तो मिलेगा ही, कभी मौका मिले क्या, मौका तो निकालना पड़ेगा, नहीं मिलेगा तो
चालीस दिन तो है पूरे पूरे।
चालीस दिन है अभी, तो मौका निकालना पड़ेगा। तो ये पंद्रह परसेंट सरचार्ज लगता है सबसे आखिर वाले केस में,
Everything.
Clear sir.
याद है? अगर आपकी स्पेशल इनकम छोड़कर अदर इनकम दो करोड़ से कम है,
दो करोड़
Yes sir.
तो पंद्रह परसेंट सरचार्ज लगेगा पूरी इनकम पे। पंद्रह परसेंट सरचार्ज मारो, चार परसेंट सेस मारो, आपको आ जाएगा आपका टैक्स, और आपका टैक्स है nine double zero five eight eight zero. Is it clear to all of you बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
अब इसके अलावा आपको और क्या करना है एमसीक्यू के लिए? आपको केस सिनेरियोस भी करना है, ठीक है?
Yes.
ICAI के कितने केस सिनेरियो है? बीस। उसका वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पे मैंने डाल दिया हूं, ठीक है? वो भी पूरा देखना है आपको, पहले खुद से करो, हो सके तो बाद में ये करो। और उसके बाद आपको जो लेटेस्ट आरटीपी आया है, ठीक है, उसमें जो एमसीक्यू है वो भी देखना है, मैं उस पर भी वीडियो डालूंगा, आप लोगों के साथ आऊंगा मैं, ठीक है? और जो एमटीपी आया है वन और एमटीपी टू भी आएगा आगे जाकर, इसमें भी एमसीक्यूज आपको मिल जाएंगे थोड़े बहुत, ठीक है? तो वो भी आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, मैं उसमें भी वीडियो डाल दूंगा, don't worry, ठीक है बेटा?
Yes sir.
लेकिन पहले मैं चाहता हूं पहले आप करो यार, नहीं तो अगर मैं ही करूंगा ये तब तो, तो मजा नहीं आएगा, तुम्हारा दिमाग नहीं चलेगा। पहले आप करो, समय दो, बहुत ज्यादा समय लग रहा है तो छोड़ दो, ठीक है? किसी क्वेश्चन में से आधा घंटे से सॉल्व ही नहीं हो पा रहा, समझ नहीं आ रहा तो छोड़ दो, फिर मैं हूं, मैं आऊंगा बताने, इसका एक्सप्लेनेशन देने, ठीक है? एमटीपी वन का भी दे दूंगा, एमटीपी टू का भी दे दूंगा, ठीक है? Don't worry. तो अभी आज का सेशन यहां पर रोकते हैं, बाकी फिर मैं बताता हूं मैं उसका वीडियो कब डालता हूं, ठीक है? मैं अगले हफ्ते में कोशिश करता हूं दोनों के दोनों चीज डालने की, ठीक है? तब तक आप लोग देख लो अगर हो सके तो। Bye all of you, take care.
Bye.